हालो दोस्तों कैसे हैं मैं आपका साथी आपका लाउस एड़ोकेट अच्छे तो बाद याए फ्रमागरा अज प्रदेंट हुआ हूँ एक नई जोश के साथ और एक नई उमां के साथ वो है क्योंकि मैं आज एक नया एक्ट स्टार्ट करने जा रहा हूं और वो है आपका भा बाद इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसको हम शुरू से लेके लास्त तक पूरा करेंगे कबर इसमें सारी चीजह में इंपॉर्टेंट जो भी होगा में से रिलेटिव सारा आपको बताऊंगा इसमें और प्रिलिम्स का तो मैं सारा कबर करवाई रहा हूं लेकिन मेंस क इसके लिए वीडियो अलग बनाने वाले हैं जिससे बच्चे कुछी तरह से लावाल मित हो सके उनको पूरा पूरा बैरिक बिन सके हर चीज़ का यहां इविडेंस एक के बारे में आप जानते हैं कि देटिश इम्पॉर्टेट अगर इस एक की बात करें तो यह प्रोसीजरर लॉबी ने और एक स्पैशल लॉबी है इंप इस प्रक्रिया विदी है और विशिश्च विदी भी है यहां पर रूक्राइब क्यों है विशि इसके बारे में बता हुँ जाओ और उन्डिया में पहले प्रॉब्लम यह थी कि कोई भी अपराद होता है कि उसके लिए सबूत की बहुत बढ़ी प्रॉब्लम आ रही थी साक्ष की बहुत बड़ी प्रब्लम थी लेकिन सारी चीजें बहुत अस्त व्यास्त पड़ी हुए थी तो एक साक्ष की साक्ष इधी जो यूनिक फॉर्म हो पूरे देश में लागू सके ऐसी मांग की जा रही थी इसके लिए मिस्टर सर जेम्स स्टीफन्स ऐसे रेक किया पूरा तो इसका जो श्रे जाता है वो सर्ण जीम्स स्टीफन सुन को जाता है और विद्वान मेर्टी थे और लास्ट में यह जो एविदेंस एक्टाब बनके तयार हुआ उनके योगदान से और 15 मार्च 15th of March 1872 को गवर्णर केस में साइन हो गए थे जो गवर्णर ज और आप जानते हैं कि यह लागू हुई थी मैंस यह जो सप्स सेप्टमबर को यह लागू हुआ लेकिन इसमें क्वेश्चन सेप्टमबर वाला सारी चीज़ में बताऊंगा और आपका दवार्णर जनल के क्वेश्चन भी जोगी है सिरिल रेडी और एक के बाद एक हम इस से पहले आज जो मैं बताने जा रहा हूं वीदियो टौफिक को समझाने की है कि नहीं ते ने क्या चीज़ें के विपट 돼 तो इसमें से भी अगर आप इस वीडियो को भी आप देखते हैं तो आपको सीधा सीधा जो सेक्शन रेटेट क्वेश्चन है वह आपका सॉल हो जाएगा यहां से और आप इमान के चलिए इस वीडियो से आपको सो काफी मदद मिनने वाली है क्योंकि एक तरह से पूरी रूप रेखा को तेयर करेगा को चलिए स्टार परते हैं सबसे पहले इसमें जो सेक्शन है वह है वह सेक्शन और इसकी जो और चेप्टर जो हैं हमारे साथी साथ चलेंगे तीन फूबी है हमारे इलाइन चेप्टर है किस किसमें क्या क्या है ओके आईए दोस्तों देखें हैं कि येट जेखें हमारे खीओ जाफ कर दोस्तों दोस्तों चेप्टर हैं येट दोस्तों फास बाल आईए खुछ कर दोस्तोंने क्या चेप्टर हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल इंडियन एविदेंस एक 1872 3 parts 11 chapters 166 67 sections that is very important यह जो लास्वाला section है इसका भी question प्रोलिम्स का तो बनता ही है means का तो इतना नहीं बनता है लेकिन important है part 1 part 1 किसके लिए है पार्ट 1 है रेलिवेंशी आफ पैक्स मलब तथ्यों की सुसंगत्ता मतलब जो तथ्य हैं फैक्ट हैं वो एक दूसरे से कैसे मेल खाते हैं मैच करते हैं उस की आप बारे में वह मैच खा रहे हैं सही से या नहीं खा रहे हैं इन सारी चीजों को देखा जाएगा इसमें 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 आपका इंटर्पेटेशन को बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसको मैं बहुत अच्छे से पढ़ाने जा रहा हूं और बहुत अच्छे से पढ़ा हूं मैं से जोस्तु चेटर टू ऑफ रेलिएंसी रेलिएंसी और फैक्स यह जालिएंसी और फैक्स फाइट तू 55 55 तक ही आता है वह तक्त्यों की सुसंगतता मतब कहां तक थे कोई भी तक्त्यों जो केस से रिलेटेड़ है और हो कैसे उसकेसे मैच खारा है उससे कैसे उसका तालवेल है इन सब के बारे चेप्टर टू में पढ़ते हैं और फाइ चीज़ों को सारी चीजों को बताया गया है क्या सकता है यह भी कह सकते हैं इसको पर देखिए और नहीं करेंगे करेंगे करेंगा कभी सकता है और नहीं भी कर सकता है तो सबसे पहरा पूइट है जाता है लेलिवेंसी ऑफ फैक्ट्स कथ्थियों की सुसंदक्ता पाइट टो 16 यहां पर आजाता है फाइट टो 16 सक्षिन है जैलिवेंसी ऑफ फैक्ट्स नेक्स आजाता है जोस्तों इसमें आइडमीशन्स और डियूँ से थिर्ट और थर्टी वान इस पर मेंस में भी क्वेश्चन बनता है एडमीशन के ऊपर तो इसको बहुत डेटेल में बढ़ाने वाला हूं कि आने वाली वीडियो में फिर आदा है लेक्ट अब हुआ कंफेशन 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 कंफेश करना अपनी कंप्विकों को श्युकार कर लेना उसके उपर है सेक्षन 24 30 इसकर भी मेंस में क्वेश्चन बनता है कंफेशन क्या है और इसको कैसे परिएम से किया कर लक्षा रोते हैं और बहुत सारी राते से चाहिए आधे आगा शुद एकी सब्स Software के सबस्क्राइब हुआ अगये संसरी जिंक हो अको 내's जासकता है, as witness, तो बेटनेस के रूप में, साक्ष के रूप में बुलाया नहीं जासकता है, तो उनके कथन कैसे होंगे, उनके statement कैसे होंगे, बहुत important है, इसमें डाइन डेक्लेरेशन बहुत अगाद है, तो 32 और 33 ये section में बहुत important बन जाता है, इसको बहुत डिटेल में सब्सक्राइब आपका स्टेटमेंट में अंडर स्पेशल सर्क्मस्टांसेज अब ऐसा स्टेटमेंट जो खास परिस्तितियों में दिया लिया है उसके ऊपर भी क्वेश्टन इसको पड़ना है इसमें स्टेटमेंट की बहुते जाएंगा तो तक किया जाए sleeves में आपको चैप्टर वाइस पढ़ाऊंगा आप निश्चन रहें हाओ मच ऑफ स्टेटमेंट इस टूबी पूव्ड मतलब किसी ने स्टेटमेंट दिया है तो को उसमें से कितना उसे प्रूप मानेगा और कितना उसे कंसीडर करेगा यह सेक्षिन चैप्टी नाइन अपनल ही बहुत इंपॉर्ट्टेट्ट किस कि तो उसके तरह दिया गया जो डिसीजने कब सुसंगत होगा माने होगा तो यह बदाया गया है आपका 42-44 में यह भी काफी इंपॉर्टेंट है लेकिन सिर्फ याद रखने वाली बाते हैं यह प्रिलिम्स के लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है और केस लोग इस रिलेटेट जो भी हैं मैं साथी साथ करवाता जाऊंगा लेकिन मैं आपको दोस्तों बता दूँ कि मैं अलग से केस लोग की वीडियो अलग से बनाऊंगा तो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी आपके लिए मेंस के लिए और एस प्रिलिम्स के लिए बहुत अलग इंपॉर्टेंट है नेक्स जाता है आपका ओपीनियन और थार्ड परसन ओपीनियन और थार्ड परसन वैल रैलिवेंट जैसे किसी डॉक्टर की है या कोई एक्सपर्ट है तो तीसरा परसन मलब आप जो आपस में डिफेंडेंट और जो प्लाइंटिफ हैं या जो अक्यूजड हैं प्रोजीक्यूशन हैं उनको छोड़कर जो थार्ड परसन हैं उसकी बातें जुसका केस से जदा लेना देना नहीं है उसकी बातें जो कंप्लेमेंट भी नहीं है जो कोई बात करता तो थार्ड परसन माना जाएगा तो कब रेलेवेंट होगी तो इसमें बताया है सेक्शन में 45251 तक यहां पर आता है क्वेशन डालगी पूछ रिया जा हिए जाता है इफिटीयम Mih Benny five section 22 से लेखिए 555 तक लायकर कभ सकए होगा और शीर में डेखेगा येजिड को समय और सभावर्यों में किया जाता है तो कभ पर बतार में और सब्सक्रिए चाएगा तो इसके लिए भी question अच्छा खासा means में भी बन जाता है जब question सरल दिया जाता है means में तो इसमें से means में question आ जाता है problems के लिए इंपॉर्डेंट है लिए तो यह आपका हो गया chapter 1 chapter 2 part 1 में आ जाता है मारा और यह लेके 1 से लेके 55 तक है मैं आपको बता दिये थे इसमें chapter part 1 में आ जाते हैं हम part 2 part 2 है on proof on proof सबूत के बारे में सबूत के बारे में बताया गया है part 2 में ज़्यारगना है part 2 किसके बारे में बताता है, सबूत के बारे में, साक्ष के बारे में, सबूत के बारे में, चप्टर 3, चप्टर 4, चप्टर 5, चप्र 6, 3, 4, 5, 6, ये प्रूफ के बारे में हैं, पार्ट 2 में दिये गए हैं, तो सबसे पहले हैं, there are the facts which need not be proved, ऐसे तथे जिनको साबित करने की जरूदत ही नही हैं, automatically वो साबित ही होते हैं, वो section 56-58, जैसे आपकी mark sheet है, आपकी degree है, या कोई bank का कोई check book है, इस तरह के बहुत सारे government की जो चीजें हैं, या कोई भी non-governmental जो भी जो मानने हैं, authentic हैं, उनकी भी चीजें क्या हैं, कि जरूद नहीं हैं, बहुत सारी चीजें इसमें मैं आप बताऊंगा, मैंने बुड़ एक्जांपल बता रहा हूं बस, यह ग्रूप करने के जरूद महीं है, चक्टर 4, और अविदेंस, इसमें दिया गया है, और अविदेंस 59-60, दो section हैं, इसमें, और अविदेंस 59-60, इसमें बनता है, और प्रेंस में बनता है, यहां बनाता है, नहीं है, डॉकुमेंटरी अविर्स, सिस्तावेजी साक्षे गाकुमेंट्री एविजन्स गाथा और देख दनी और चेक्टर 5 में पहला और दूसरा 74 से 78 तक दिया हुआ है पप्लिक डॉक्यूमेंट 74 से 78 और प्रिजर्मिशन एस तू डॉक्यूमेंट्स की जो प्रिजर्मिशन है माल लेना है वो को धारणा कर लेना है कि डॉक्यूमेंट्स के बारे में 79 से 90 अब यहां पर वो चीज़े ऐसी कोड निये जिन्हें वो मानेगा और कुछ चीज़े असी नियुक्त मान सकता है तो यहां आपको बता दूगा कि वसा आपको ध्यान लगना है क्या क्या चीज़ें होती है और ने से जादा चैक्टर 6 एक्सक्रूजन ऑफ औरल एविदेंस बाई टॉक्यूमेंट्री एविदेंस मतलब औरल एविदेंस को साक्ष के सामने आपका ओरल एविदेंस उतना मान नहीं रखेगा मानता नहीं होगी इसकी क्योंकि जो डॉक्यूमेंट्री एविदेंस है वो प्रिवेल करेगा ओवर ओरल एविदेंस सेक्शन दिया हुआ है 91-100 दिहां लगना है 91-200 और नेक्स्ट ये इसमें पार रहेगा थर्ड लेकिन हमने आपको बताया पार्ट टू में चेप्टर 3, चेप्टर 4, चेप्टर 5, चेप्टर 6 और ये 56 ते लेकर 100 तक है पूरा ये पूरा ये पूरा ये पार्ट जिसमें आपको याद रगना है सक्षिन 6 ते रुकी एक क्या है और सब्सक्राइब से महां तक है सब्सक्राइब से बिद्धिया हुआ है अगर आप इसको पढ़ने ते इक बार देख लेते हैं दुबारा से वीडियो को चला ते आप देखते हैं या पॉस करके उसको समझते हैं तो आपके दिमाग में इम आपको दीरी याद होने लिग जाएगा एक दो भार इस तरह से आप करेंगे तो आम शॉर कि आप इसे बहुत चल्दी दिमाग में रिटेन कर लेंगे लेकिन आप इदहाओर का डिस्टर्वन सटागी तो दिमाग में रिटेन करेंगे और यह अच्छे से आपको याद हो ज मिल ABOUT लुएं अं लेखेंस कर दो अच्छा उसका प्रस्तुत करण उसका प्रॉडक्शन करना उसको कोट के सामें कैश करना ये सारा का सारा पर मताता है u ऑफीक्ट क्या पड़ेगा उसका प्रभाव क्या होगा और प्रोडक्शन को प्रोडक्शन किसी जाएगा यह सारी चीज़ें बताई जाती हैं इस अब को किसको किसकी उपर है मतला अगर आप कोई आप ने कोई अपराद किया है आप सिद्द्ध करें कि मैंने कोई अपराद नहीं किया है यह बहुत इंपॉर्टन है बहुत जदा इंपॉर्टन है में इसमें परशन आता है और वन से लेका बहुत जदा इंपॉर्टन होनी जड़ा है और एविडेंस को आपको बिल्कुल मिस्स नहीं करना है नेक्स आज़ता है एक और इंपॉर्टन पार्टन चेटर एट अपने आपने आपने ही बहुत इंपॉर्टन है इस टॉपल हिंदी में से चलिते हैं विवन कहिंद को बठेब्स करते हैं कोई मामला है उस पर अगर कर देगा रोको देगा लेकिन यह सिमित नहीं हो और भी इसमेंध अब आते हैं जो मैं आपको सक्षिन वाइस समझाऊंगा इसके लिए मैं लाक्सिक वीडियो बनाऊंगा ही निश्चित है नेक्स आता है चेक्टर नाइन विटनेस विटनेस में सेक्षिन 118 तो 134 विटनेस के बारे में बताया गया है प्रोलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है में इसके लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं बनता है यह साक्ष के बारे होता है और अगला आता है चेप्टर 10 एक्डामिनेशन आफ बिटनेस इस तरह से आप टीन तरह की एग्जामिनेशन बिटने बदाओ Gegeneka लेकिंश बता रहा हूं कि मैं सिर्फ बता रहा हूं क्योंकि बता रहा हूं आप यप से बारे में किसमें क्या-क्या दिया हुआ है तो दोस्तों यहां पर जो मुख्य परिक्षा है प्रती परिक्षा है करते हैं कि पूर्ड बुलाता है इसके बारे में सारी चीजें में डेटेल में बताने वाला हूं आप निश्चिंत रहें निकुल तो में एक्सेटर 11 वाला सब्सक्राइबनं इंप्रॉपर एडिंशन और रिजच्शन ऑफ एबीड़े इंहें पर एडिंशन के बारे में बटाया गया है यहां पर इंपर पिलत खरीक्षे सेवसका संस्कृती और शच्रा रिजेक्षिन आप को रिजच्ट करने की पावर लेकिन अगर आप कहेंगे तो मैं इसे पहले भी बता सकता हूं तो आप मुझे कमेंट करके बताएं कौन-कौन सी टॉपिक आपको पहले जदा पढ़ने हैं और कौन-कौन सी चीजें आपको बहुत अच्छे से जदा समझनी है में इसके बारे में आपको कौन से टॉपिक चा हमारा पूरा evidence का structure था और अब इसमें आप आगे स्टार्ट करेंगे इसके बारे में section 1 से start करते जाएंगे तो हमारी अगली वीडियो के लिए जरूर त्यार रहें क्योंकि अगर आप नहीं यह देख लिया है तो आप सारी वीडियो को देखना शूं कर दें और यह मान के च चाहिए और कैसे कैसे चाहिए आपको कोई भी प्रॉब्लम है समझने में तो आप मुझे प्रीस कमेंट करें और समझें इस चीज़ को आज आपके सामने evidence का first chapter, first section, start करने जा रहा हूं उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि evidence देखने में बहुत चोटा है लेकिन इक अपने आप में बहुत बड़ा विटेज रखता है means exam में अगर कोई procedure की त्यारी करता है बच्चा तो procedure आपका evidence CRPC और CPC तीनों को मिला कर बनती है लेकिन CPC और CRPC देखने में तो बड़े काफी लगते हैं और अपने आप में बड़े हैं और समझना भी तुरा टफ है उनको लेकिन यह जो evidence है छोटा है लेकिन इसकी जो प्रिक्रिया है इसको दोनों जबें काम में लाया जाता है चाहे civil में हो चाहे criminal में हो इसलिए बहुत important हो जाता है इसको समझना है मैं यहां पर त्यारी की बात कर रहा हूं प्रेंस की नहीं दोनों ही मेंस की और साथ के साथ इंटर्व्यू तो इसको बहुत समल की आपको दोस्तों पढ़ना है और बिल्कुल भी इसे हलके में नहीं लेना है कि एविडेंस एक्ट यह समझ लिजे आप यूं यूं याद हुजाएगा अगर थोड़ा सा ब्रेन पर जोड़ लगाएगे और चीजों को रटने की कोशिश नहीं करेंगे बट से अंडिस्टैंड करेंगे अंडिस्टैंड करेंगे कि एविडेंस एक्ट ऐसा क्यों है क्या कहता है और जब भी आप इसे पढ़ें तो इसमें एक ऐसी चीज खोजने की कोशिश करें कि मुझे कुछ इसमें से पाना है अगर आप इस तरह से एविडेंस को पढ़ते हैं तो आपको यह बहुत अच्छे से आदेगा है चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों एविडेंस एक का पहला चेप्टर फर्स सेक्शन कहता है इसके एक्स्टेंट को एप्ली केविल्टी को कमेंसमेंट औपजेट इसका विस्तार कहां यह लागू होता है और कपिसका लागू हुआ और इसका उद्देश क्या है इस सारी चीजें दोस्तों बताता है इसमें एकस्टेंट जब से भारत में 370 हटाया गया है सेक्शन सब्सक्राइब करता है पूरे भारत में की लागू होता है इंक्लूडिंग जमू एन कश्मीर इसको बन सकता है इसको आप बनाते रिमाद में इसको सब्सक्राइब असेंट बाइग गवर्नर जनरल ऑन 15 मार्च 1872 अंग्रेजों के समय में इस एविडेंस एट की जवाब शिक्ता पड़ी तो बनाया गया तो गवर्नर जनरल की जो असे इस दिए इस फिफ्टेंट मार्च 1872 को मिली यह आपको व्याद रिखना है कि एक तुफो फॉर्स पॉर्स पॉर्स एटीन 172 अब इसमें टूपर्स वाइटीन सब्सक्राइब अमेंडमेंट अब जो 2018 में तो अमेंडमेंट हुआ उसमेंडमेंट की अकॉर्डिंगे जो लागू हुआ है वो 21st April को लागू हुआ है 2018 तो प्वेश्चन यह दिकन सकता है कि जी अमेंडमेंट जो हुआ है कि स्टेट को हुआ है गब लागू हुआ है 21st April और 69 दे और रिपब्लिक ऑफ इंडिया 69 भारत पर जो रिपब्लिक ऑफ इंडिया है जब से 1947 से गर्म देखते चले आए तो 1947 के बाद से महरा जो संभिदान बना पूरी डेट लगा के चले आए जब से अभी तक इतने साल हो गए आए 69th 2018 में होते हैं उस दिन ये इसको व्याज़ेते हैं इवेंट फोर्स हुआ असेंट बाइप्रेसिडेंट यहां पर गवर्नर की असेंट थी अब जो अदार हो गया तो 11 अगस्त को 2018 में हमारे राश्ट्पती की इसमें असेंट मिली है स्वीपती मिली है और इसमें मैं आपको बता दूँ इंपॉर्टन बाद जाती है कि इस ड्राफ्टेड बाई सर्जेम्स स्टीफन यह जो ड्राफ्ट बना था जब एविडिन्स की आवश्रक्ता पड़ी और बनाया गया विजह उसका प्रारुख तयार किया इसका वो थे विद्वान सर्जे और यही ऐसे विखती है इंको श्रे जाता है एविजन्स को ट्यार करने का इसको समझाने इसको प्राइब लग ऑबर वन इसकी जो रूप बूरेखा तयार की गई वह इनी के जड़िए नी के द्वारा प्यार की गई इंपॉर्टन लिए हो जाता है प्रूनिस के लिए उस कि शार प्रता कि अप्रुष काई है तक जिसका बाएि के विनदिंदि उसकी आतली के तयुव कुछ नहीं माना जाहेगा तो all judicial proceedings ज्यान देना है सारी नियाई कारवाईयों में all judicial proceedings in the court और before the court चाहिए court में हो या court के समक्ष हो सारी जितनी भी judicial proceedings है सब में evidence act लागू होता है दूसरा point evidence act does not apply to कि लागू नहीं होता है अब important बात यहां question बनता है कहां लागू नहीं होता है evidence act कहां लागू नहीं होता है court martial court martial जो आपका सारी सेनाओं से related है जिसमें कोई सेना में कोई अपरात लेक्ती अपरात करता है जब उसको आप यह एक्ट का जो धराएं लागू नहीं होते कोट मार्शल होगा नाइंटीन नाइटीन जडिवाएं इंडियन नेभी डिस्प्लेन एक्ट है इसके अपर चलेगा और अधर एप्र यह कोई आप यह एफोर्स है यह एफोर्स एक्ट के जरीए वहां पर इंब जो मिलिटरी का कानून एंडियर्पॉर्स का नेभी का है वह लागू होगा तो इंपर यह लागू नहीं होगा एविदेंस एक्ट से याद रखना है कि तीन पॉइंट आपको याद रखने है और इसमें इंपॉर्टन बात और है और के लावा एफ्री डेविट पर भी नहीं लागू होगा इसको समझना है कि जब कोई अक्यूज्ड या जिस व्यक्ति के खिलाब कोई मुकजमा दायर किया जा रहा है जो मैटर में फसा हुआ है या सिविल मामले में जो आपका डिफेंडेंट है या प्लेंटिफ है कोई भी रेस्पोंडनेंट है तो वो जो रेस्पॉंस कर रहा है वो अपनी नॉलेज के अकॉरड़िग जो भी एफ्री डेविट दे रहा है वो एविडेंस को कॉंसिटिट नहीं करता है अर्थार वो साक्ष को नहीं बनाता है क्योंकि वो खुदी की नौलेज से एफिटेमिट के जरीए दे रहा है इसलिए उस पर साक्षविधी लागू नहीं होती है अब जो मध्यस्त होते हैं मध्यस्त नियाय ले भी सुने होंगे आपने बनाय जाते हैं लेकिन उन पर भी साक्षविधी लागू नहीं होती है जो प्राकर्तिक न्याय पर रने दिना जो प्राकर्तिक न्याय है उस पर न्याय लिया जाता है इसलिए साक्षविधी इन पर लागू नहीं होती है तो यह पॉइंट पर बहुत इंपार्ड़न थे आब आप जाता है इसका अबजेट इसका उत्टेश क्या है इसका एम क्या है मतलब यह जो वीन्देंस एक बनाओ किसलिए बना क्या कारण रहा किसली बना तो इसका उत्टेश देखते हूं तू कंसॉलिडेट करना मतलब सारी चीजों को मिलाना CRPC को आपका CPC को या TP एक्ट या कोई IPC का कुछ भी और भी कॉंट्रेक्ट का जितने सब में सबूत दिये जाते हैं लिए जाते हैं सब में क्या करता है चीजों को मैच करता है दूसरी बात है जब हम सबूत देख रहे हैं तो सारी चीजों को कंसॉलिडेट किया जाएगा मिलान किया जाएगा एक जोड़ा जाएगा जिससे नयाय मिल सके सब्सक्राइब करना जैसे कि 2018 में अभी अमेंड्मेंट हुआ उससे पहले हम 1872 का इस एक्ट को पढ़ते हैं लेकिन अभी इसको और अच्छे से डिफाइन किया गया है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड में अमेंड्मेंड्मेंड किया गया है तो निश्य तरह कि एविदेंस एक् पॉक्सो एक्ट में भी जो बच्चे छूटे नवजात तो नहीं कह सकते हैं कि शोरा वस्ता की जो बच्चे 16 साल से कम के या 16 के उन पर कोई अपराद होता है सेक्ष्वल हरस्मेंट होता है जिसे पॉक्सो एक्ट कहा जाता है तो उसकी अकॉर्डिंग इसमें भी अमेंड् तो यहां पर उसको डिफाइन करने के लिए कि इन्हें है क्या आविदेंस है करता किनकी चीजों के वाट इस एक्ट्यूली इस एपुआइन मैं ने आपको बताई दिया कि डिफाइन के साथ सब्सक्राइब अमेंड्मेंट हुए ए गए तो साथ-समें जब भी इसको इतीनों के जलिए से करना होता है है और जो इंपॉर्टेंट पार्ट है मदब सेक्शन वर्ण को पढ़ने के साथ सब उसमें इंपॉर्टेंट चीजें वह मैं कुछ इस पर लाना चाहता हूं जिसमें से कभी इस बन जाता है और बहुत जादा नहीं है लेकिन चुटी चुटी चीज़ें इसको समझेंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट और इंडियन एविदेंस एक्ट यह सबसे बने करें प्रोसीजरल लॉव है इसको प्रोसीजरल लॉवी बोला गया है लेकिन कि सेक्शन इसमें के साथ साथ जो केस आया है मतब किस केस में से करें है कि यह फ्रोसीजरल लॉव है म्याव 1 और इसमें राव स्वरूख का भी हो जाता है राव स्वरूख पर इसमें मामला भी है दोनों ही मामले आते हैं इसमें जिसमें इसे कोंट ने परसीज्रल लौ कहा है से परक्रियात्मक्त विधी कहा है और यह आपको केस याद है और इसमें बखना और दुसरा पॉइंट एपाइब यह विशिश्ट विधी यह किस केस में हैं लाहवाथ कोट नेश में। विशेश मामला में भी लागू होता है, जो प्रोसिजन को छोड़कर परिया को छोड़कर और वी अन्हें मामले अगर आते हैं तो वहां पर भी यह साक्ष्मिधी लागू होगी इसलिए इसे स्पेशल लॉभी कहा गया है और दोस्तों नेक्स पॉइंट आजाता है लेक्स पॉरी तो लॉभी आए है इसका मतलब है प्रिंसीपल ऑफ लॉड विंगम विंगम मैं लॉड होगे इसमें हॉज ओवल्ला कर देजूरी जी इसमें लॉड बैठार करते देख भी नहीं को सब्सक्राइब में अजीब सा लग रहा है पूरा सब्सक्राइब कहा जा सकता है जिसका मजब होता है कि जो विधी जिस छेत्र में बनी है एविदेंस वही का लागू होगा अगर इंडिया में कोई विधी बनी है है तो लागू होगे आप तूसरे accent के अपने विधी को नहीं चला सकते हो जो गलत होगा यह लैक्स कोली कहता है जहां जिस शेत्र की विदी है वहीं स्रीके नियम लागू होना और यह बात कही गए केस का गया जो उसमें केस था 1850 का केस था हाँ सोब लॉर्ड ने व्याइन वें वर्सिज वाइट घावे recursos चेंश केंशकन हैं उसमें कहा है और यह 1850 का साइटेशन है जिसे हम प्रिंसिपल ओफ लॉर्ड दिंगिन मिन का रूरी भी कहते हैं और ला लेक्स फॉरी भी इसे बोला जाता है तो इस इस आल सो वैरी इंपॉर्टेंट मैंने बता दिया है लेक्स फॉरी क्या होता है आगे चलते हैं तो श्री चंद वर्स ऑननंदीो श्री चंद रामनंदी का में कहा गया है आओ स्वीन कॉंस्टे माद्र है रांनंदी के मामले में अगर अगर evidence ऐसा है जिसे स्वीकार नहीं किया जासकता है admit नहीं किया जासकता है inadmissible है अस्वीकार योग है तो will not anyhow be admitted उसे किसी भी कीमत पर स्वीकार नहीं किया जाना चाहिए चाहिए कोई भी इसमें सत्यता की खोजी क्यों ना करनी हो सत्य बाद ही क्यों निकल के आ रही हो आप अमेरिका के बिटेन के या किसी और देश की evidence act से आप यहां पर आप साक्ष दे रहे हैं तो यह सही नहीं होगा बले ही उनसे सत्यता की पहचान होती हो फिर भी अगर वो inadmissible है स्वीकार योग नहीं है तो कैसे भी उसे admit नहीं किया जाएगा यह कहां गया स्रीचल वर्सित राम नंदी के किसमें नाइंटीन पॉट्टीवर में प्रीविद कॉंसल में नेक्स पॉइंट आ जाता है दोसों इंडियन एविदेंस एक्ट नौट एक्जॉस्टिव मतलब यह संपूर नहीं है इसको हम संपूर नहीं गोलेंगे क्यों तो कि इसमें हर चीज समाहित नहीं है परस के वल इसमें प्रोस्टीजर है और लेकिन इसको दंडित नहीं करती है यह दंड देने की पावर नहीं है इसलिए इसे एक्जॉस्टिव नहीं गोलेंगे संपूर नहीं गोलेंगे हां बट एक्स्टेंडेड व्यापक तो है विस्तृत है व्यापक है लेकिन यह संपूर नहीं है तो यह प्वेशन भी बन जाता है लेक्स पॉइंट आजाता है इंडियन एविदेंस एक एप लाइज इन बोथ क्रिमिनल एडिल प्रोशीडिंग तो द्यान रगता है जैसे फॉईशन अगर आता है कि इन तिन मामुरों में लागू होता है तो बोथ डिम एडियन एडियन एक्ट ल और जो के वह क्रिमिनल में लातु होते हैं वह भी मैंने बता दिये इसे section 115 इपस्टोपल के बारे में बताता है और 20-3 घुझी से वलाखू होते हैं केवल ये siis कि इस सिविल मामले में ही लागु होते ह 싶은 नाइं My में यह कि आ हो not the civil मामलों में लादू नहीं होते ही कोई मतलब नहीं है तो यहां पर दो सेक्षन हों और यह बहुत इंपॉइंट था वह मैंने असको बताया अब आज़ा आज़ता है लास्क अमइंडमेंट्स जो हुए है पहले जो हुए थे सब्सक्राइब लेकिन जो अभी जो क्वेशन बनेगा वह किस पर बनेगा इसमें प्रॉवाइजों परंतुक इसमें परंतुक है जो दो थे में अमेंडमेंट हुआ था उसके ऊपर है जो आपका रेप मामले से संब्सक्राइब है यह दोना आपको याद रखने हैं केवल आपके प्रिलिम्स की मतलब के हैं लेकिन जोटी सी लाइन आप मेंस में डाल सकते हैं आपको आता है बट यह ऐसा नहीं है कि आप इससे कोई गलब सब्सक्राइब कर सकते हैं तो यह था आपको आपके लिए बहुत ज़रूरी थे तो है कि इसमें सिपीषिटात फोगला जोडते हुए और स्य आपीशीं को जोडते हुए मैं आज बताने जा रहा हूं कि जुदिशर्टिश प्रॉचिटिंग कॉन से होती है और नॉन जुदिशर्टिशर्टिंग कॉन कॉन से होती है इस ऑप्र शौट फॉरम तो समझते हैं कि हम जानते हैं जो निघ्ट पॉसिडिंग होती है और लो जो पुछ से बाहर हो जाती है इस तरणी बाष में वह नो जूदी उच्छिले होती है लेकिन उसकी डैपिनीशन जो डिए है वह सीपी सी में दी हुई है तो आए धेये जुडिश्व जूडीशन पॉसिटिंग में वन के वाइविदेंस और में भी लीगली टेकन आउड जो अबिदेंस यह लिया जाता है लीज धुड़ी ओद पर या लीया जा सकता है लीजिव जी आइड़ी ओद पर मना शपतव बाद लीज़िट वही जाता है या लिया जा सकता है कोई भी एविदेंस शकत पर तो उसे हम बोलते हैं शुदी शियर प्रॉसीडिंग आपने कोर्ट में देखा होगा मैं भगवान को हजना जानते हुए कसम काता हूं जो भी कहुंगा सच कहुंगा सच कि सब्सक्राइब कुछ नहीं कहुंगा तो वह तो एक्यूज्ट है या डिफेंडेंट है या प्लैंकिटिफ है इस तरह से और भी विक्ति है जो गवाह आ रहा है वह कसम घरा लेकिन कोट ज सब्सक्राइब करता है उसके जुडिशियल प्रॉसीडिंग सब्सक्राइब लिया जाना तो यहां पर यह तो लेगा णिए मेरा लेगा है लिछ पॉइंट को भी चीजफ का ओड़र होता है उसे एक्जेक्यूट करना होता है निश्वादित करा ना होता लिए प्रश्ण को पकड़ने का पकड़ने का पकड़ने का यह मुख सारे एक्जीक्वीशन होते हैं सब्सक्राइब करें लिए जाने हैं कौन से ऐसे से कारवाइब है जो जुडिशन प्रोसीडिंग में लिए जाती है तो यहां पर हम आपको यह करेंगे यह सब्सक्राइब अब आपको नेक्स इसमें पॉइंट है अगा प्रोसीटिंग अंडर चैप्टर नाइन और सी आपी सी आपी सी का चैप्टर नाइन तरह वह भी इसकी जो कारवाई होगी फ्रोसीडिंग कोई भी होगा वह अंडर टेकन शपत शपत पर लिए जाएगा और ओध होगा वह इस द्वारा की जानी है इंट्टू दर्टो त्वॉप अटलिगेशन जो भी आरोग उसपर लगाएगा इरह वह कंटेंड इन अपटीशन जो याच्चका हैैं याच्चका में जो भी कंटेंड लखी गए हैं और उस पर जो भी जैश किया ड़ा यह सचका सचका जो भी आर कर रहा है सच को जानने के लिए उसको कि जो एलिगेशन लगाए गए रोप लगाए वह सही है या भलत है उस समय जो कारवाई कर रहा है वह शपत पर ही लिये जाएगी टेकन और ओथ यह फूर पॉइंट है आपको बहुत इंपॉर्टन थे दोस्तों जो मैंने आपको बताए अब आजाते हैं नौन जुडिशियल प्रॉसिडिंग नौन जुडिशियल कौन से होती है जो जुडिशियल नहीं होती है नियाए कारवाई गैर नियाए कारवाई होती है सबसे पहला साथ है एक कंटेम्ट प्रॉसिडिंग कंटेम्ट प्रॉसिडिंग होती है कंटेम्ट क के लिए जो पिन गुवार्व कोई सजया देता एक तो इसमें को शखत की जरुवत नहीं होती है यह उसे जुदीशन पोसीडिग नहीं कहते हैं यह माना जाता है और दूसरा पॉइंट अजयता है डिपार्टमेंट बॉक्त को एक और इसके लावज बनेंगों और जिसमें आंतर कारवाई के अंदर की जानी है वो जुडीयु प्रॉसेटिंग में नहीं आएगी और और पास्ट अंडर सेक्शन 452 और 454 CRTC अगर 452 और 444 में दोनों में कोई आदेश दिया जाता है CRTC में दिया गया है तो कोई भी आदेश दिया जाएगा वो इंक्वारी स्वरी वो जुडिशिल प्रोसीडिंग नहीं माना जाएगा तो यहां पर मैंने तीन पॉइंट बजा दिया आपको जो इडिशिल प्रोसीडिंग नहीं आती है सभी आपके ऑप्षिन बन जाते हैं छोटा है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है तो यह आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंडर की बताएं और इसको समझने की ब मैंने वहां पढ़ाता मैंने वहां देगा था वीडियो और वही पॉष्ण यह आ रहे हैं इस तरह के और वह आंसर आपके सामने निकल के तुरंट आएगा क्लिक करेगा अगर आपको पढ़ने के लिए हैं और एक्जाम को पास करना चाहते हैं तो इसे वापी सीरिस्ली ले तो इसे जो बहुत इंपॉर्टेंट है तो हिंदी मुडियम बाले स्टुनेंट है उनके लिए भी और इंग्लेश मुडियम बाले दोनों स्टूट्स के लिए ही मैं उस लेवल से बढ़ा रहा हूं इससे दोनों ही भाशा के लोग ऐजीली अंडिस्टेंट कर सकें इफ और अब एक अब्सक्राइब लिए और देशिए नहीं आती है यह थोड़ी बहुत आती है आप इंग्लिश वर्ड को पकड़ने का प्रयास करें विकॉस आपको में इंग्लिश का टेपर हूंगा वो ए प्रांसेशन वाला होगा वह आपको बहुत मदद देगा और आपकी जो इसकी राइटिम होगी उसमें आपको बहुत मदद देगी अपको इंग्लिश के कुछ वर्ड से कुछ चल्म से आपको आने ही चाहिए और जो इंग्लिश में बाले हैं उनके लिए ट्रावलेशन में आवर्शक्ता पड़ेगी तो उनको हिंदी के कुछ चल्म लाजी कुछ वर्ड को आना ही चाहिए और एक मीज इस इस इंपार्ड़ वर्ड बोथ परसल्स कमिंग्रों बोथ लेंग्वेजिस यहां पर जो आपको बताने जा रहा हूं वाप में आपको इंटर्प्रेशन क्लॉस एविडियंस एट का है सेक्शन 3 सेक्शन 3 इंटर्प्रेशन क्लॉस और यह बताता है आपके निर्वचन खंट जिसे कहते हैं हिंदी में और वो सेक्शन 3 में काफी सारे चीज़ें हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं अगर इस सेक्शन को आपने नहीं पड़ा तो आप एविडेंस को एक्ट को ना पढ़िए अगर आप इस सेक्श आपके सब्सक्राइब को एक यह चीजहों को से अच्छे से समझना है और मैं आपको बहुत अच्छे समझाओं और मैं आटिसों को और विए क्या होता है इसमें इसको बतायें जाएगा और लिवेंट चीजेंगे क्या होती है अस चीज़ को यह अरaran इश्यों घhésitez और नदे लिएशूस्त काम होता है तो आप जज्मेंट लिखेंगे कैसे और इशूस्ट से यह कैसे इस को आप बहुत अच्छे से समझना है डॉकुमेंट दस्तावेज आप जानते हैं हर कोड में दिये जाते हैं हर सरगारी दिकाय में दियाते हैं कौन से होते हैं एविडेंस जैसा कि साक्ष में हमारी चल भी रही है एविडेंस क्या होता है इस पर काफी बड़ा चेप्टर है उसको मैं आपकी नेक्स वीडियो में समझाने वाला हूं और बहुत चल्दी आपके पास वीडियो आने वाली है आप बिल्कुल ट्यारी इतम कबर कसलें अच्छी तरह से और प्रूप्ट प्रूप्ट क्या होता है एविडेंस में आप बता रहा हूं आप डिटेल में जाने के लिए आपको नेक्स वीडियो को अगर मैं इस वीडियो में डिटेल में जाऊ हूं जिसको अद्व कर लेता है और इस फूंक जिसको नहीं मानता है इस शावित नहीं होई है डिस प्रूप्ट और नाफ ना सावित हुई है उसे बोल्दे के तो यह इसमें कॉंप्रूसिफ प्रूप भी आता है कॉंप्रूसिफ प्रूफ इसमें कॉंप्रूसिफ प्रूफ है यहां लिटेवे रहा हूं कॉंप्रूसिफ प्रूफ जिसे कहते हैं लिए निश्चायक सबूत मतलब वह ऐसा सबूत होता है जिसको मानना ही होता है एक तरह से को निश्चायक सबूत केस में बहुत बल दे देता है और बहुत सत्यता को पहुचाने के लिए सब्सक्राइब सब्सक्राइब और इंडिया देश के बारे में पता हुआ जब से आर्टिकल 370 है तो इसमें एक चेंजिस आया है जो आपके लिए बहूत इंपॉर्टन है तो सबसे पहले बढ़ा दिया था जो आपको अच्छे से समझने इस में से आपको है तो यह इस सबसे पहले कौइंट पार आते हैं आज वीडियो में लुटाओं गाँगा और इंडिया के बारे में नहीं बजाता लेकिन आप जानते इंडिया बारे में बदाना इंपॉर्टेंट क्यों हो गया है जब से आर्टिकल 370 हटा है तो पर जलते हैं कोड के बारे में कोड किसे जाते ही है एविडेंस के अपॉर्डेंश और जज़िस और मजिस्ट्रेट और पर्संट लीगली अध्राइज तो तेक अविडेंस और जजेज और जैस्ट्रेट आव पर्संस लीगली अथोराइज़िए इनको अधिकाल दे दिया गया है तेक एविडेंस एविडेंस लेने का आप मलब साक्ष को लेनीगा ऐसे परसंस को अदगार दे दिया गया है वह तीनों क्या जाएंगी कोर्ट कहलाएंगी इसमें जजिस्ट्रेट और परसंदी टेक एविदेन्स लेकिन सैक्ट आर्वी ट्रेक्टर्स आर्वी ट्रेक्टर्स को नहीं माना गया है क्योंकि आर्वी ट्रेक्टर्स जो डिसीजन देते हैं जो करते हैं वो नैचुरल जस्टिस पर होता है प्राकर्तिक न्याय के अधिन होता है इसलिए उनको कोट की कैटेगरी में नहीं रखा गया है इंडिया इसमें पूरी टेरिटरी इंडिया का पूरी टेरिटरी इंडिया अभी तक यहां पर अग्स ट्रूडिंग अब मैंने लिख दिया हैं अगर इंडिया इंडिया की शेत्र में पूरा भारत है जिसमें जमुएं कश्मी इंक्लूड है आपको यह लिखना होंगा अगर आए दो यह चोटी से वीडियो में आप लिए भाकर इंस कैसी ब्यास हम चुटे हुए करने में और हमारी वीडियो को लगाता है आप देख करिए और कमेंट करिए प्लीज इस चीज़ पर मझे जल्दी से जल्दी एपनी एडवाइस चाहिए कि मैं इसमें बैठर और क्या करूं आपको कैसे पढ़ाओं जिससे आपके समझ में आ जाए और मेरा प्रयास है कि आप जदा से ही है कर दो हमचाने जा रहा हूं हम इन इंड एबिदेशन ग्लाव सेक्श्टन त्री और सेख्शन धी जितना इंपॉर्ट्ञन कैं मैं बतानी सकता हूँए कि इतना इंपॉर्ट्ञन स्प्लेंट अगर किसी सेक्शन पर हम सबसे पहले अगर वाल देते हैं म篇 समझने के लिए पूरे सपनी को सब्सक्राइब तो सबस्क्राइब को समझते हैं सबसे पहले हम उछा रहे हैं सबसे कि चीज कि या इसलिज दिखाई दिखाई देती है या नहीं दिखाई देती है इसका में अभास होता है चाहिए हम उपने इंड्रियों से डेके सरल भाशा में देखी कोई भी चीज जैसे मैंने कोई भी सपना देखा अब सपने का कोई चीज में बताता हूं तो यह भी तत्थ है अब यह कितना किसे रिलेटेडरा किस चीज रिलेटेडरा की बाद और वह भी तत्रपर नागे मार्कर मेरे पासे एक मार्कर मेरे पास इसको मैं रखता हूँ तो यह भी एक फैक्ट है या मैं इसकी स्टेडी करता हूँ यह भी एक फैक्ट है या मैंने बैयरेक्ट खरीदआ बाजार से यह भी एक फैक्ट है या बाजार से खरमे के लिए सौर रुपए जो दुकांदा को दिये यह बीक फैक्ट है कुछ भी चीज ऑफैक्ट हो सकती है detectors क्वरेक्ट आपका कोई भी एक्जिस्टेंस नो सकता है जोलoseक्थ शुराइव प्लम पtsåवेशिज आप मvention बचुछ दहां विव थे और विव निइए विव्छाय चीनले और हरीदी जिसी को बिश्दिया यज कहत कुछ देया साशे आपने कोई काम किया धोखा देने का काम दिया चीत किया यह सीठ चीज को एक जब जो जाएगा ऐना हो जाएगा उसे मैच करने लग जाएगा उसे मिलान हो जाएगा उसका किसी केस से तब वो देखा जाएगा इस फैक्ट इशू है या नहीं है वो बाद का पॉइंट है अभी हम चलने हैं कि वह फैक्ट पाइट तो दोस्तों समझना इसे सब्सक्राइब सुक्ष करणा फैक्ट पाइब एक मैं इसको खूल की बता रहा हूं और फैक्ट है नहीं अपको मार्कर दिखाया मैं को भी चीज़ आपने टच की खरीदी लीग कि में आपके पास एक घर है आपके पास एक बंगला और बगीचा रखते हैं फिजिकली फिजिकली आपके आप में इस टल है या प्यासमें एक हंकी है वोट्वर मूबाइल है तो इन क्या एक फेक्ट है आप यह बहुत दिक चीज़े इस ते कि प्रजी कली जिसे इम देख सकते हैं इसे में लेखा हुआ एक्स्टर्नल एक्स्टर्नल बाहरी बाहरी बोला जाएगा इसे और दूसरा आता है सरे को जिकल फैक्ट मनोवैज्ञानिक तो एक है घृट से करें कि अच्छा विश्वास अच्छी सद्भाव के सद्भाव सब्हाव दिखाई इंटेंशन दिखाई देती ना फी तो यह क्या है एक फेक्ट है वो करेक्टिविटी कितनी बनती हो बात की बात वह दोगाइब तो यहां पर इंटर्णल है और इस एक्सेंट में अब इस टेफिनिशन पर आते ही को भी चीज अब जो सकते हैं या वस्तु की अवस्था अवस्था मतलब कोई चीज कैसी है मालकर है तो मारकर सीधा है हमालकर जब भी आपने रखा तो कैसे रखाता उस मेंच पर सीधा ख़़ाता है या लाइंग फोम में था लिटार के रखाता यह अवस्था है वह आदमी जो मिला कोई भी आदमी आपको चलक पर मिला तो कैसा मिला कपड़े फटे हुए थे और परिशान था उसकी अवस्थ अवस्था है यह हमने बिल्लिंग देखी फूटी-फूटी थी अंदर से बाहर से दर्वादत उटा हुआ था अवस्था है स्टेट अवस्था है गट्टी देखा हमने शकल देखी उसकी चेहरे पर निशान बने हुए थे खूं से किसी और चीज से यह संपली हो बड़ा अ कि फॉब इस असमें इस अरहे हमने कविटी चीजह थली हो इक घृती दैखाई पानी खरीदा आ अब और चपानी खरीदा जाने लगिए तो मुब आपनी धर क्या जूध लीए पश्ची दिनगी और मगरी अपोडिस फोन मानने कर देखी च्युश्यम आज इस यावस्था मैं मार्केट गया और उसी समय कोई घटना घटी अच्छी हो या बुरी हो तो क्या बन जाता है फैक्ट बन जाता रिलेशन चीजों का मैच मैच करना जुड़ना मैंने जहां मारकर रखा था वहीं क्या हुआ चाकू भी रखा हुआ था रिलेशन अफ्टिंग तो यह देखा जाएगा कि चाकू रखा गया उस जड़े मारकर रखा गया रिलेशन करेक्टिविटी देखी जाएगी इस जड़े तो यहां पर किसी मालोब पड़ोस में कोई र दूसरी से बात करते हैं लड़ा जगडा हुआ है या नहीं हुआ है कोई गाली दलोज वी है या नहीं हुए है बड़े आराम से रहते हैं दोस्ती आराना है तो यह सब क्या क्या है रिलेशन ऑफ तेंस चीजहों का मैचिंग होना मैच करना और यह सारी चीजह हर किसी के सा जुड़ी होती हैं ऐसा तो होई नी सकता कि रिलेशन ना हो लेकिन अगर मामला कोई फस जाता है कोई केस हो जाता है अब वहां देखा जाएगा कि वह कौन सी करेक्टिविटी थी कौन सा रिलेशन था स्टेट ऑफ फिंग क्या थी कोई चीज फैक्ट कैसा था वहां पर वह अवस्था कैसी पाई गई मर्डर हुआ उपके सबस्था में था कौन सी चीजें थी कौन सी करेक्टिविटी थी कौन से लोग जुड़े हुए थे यह सारी चीजे इस फैक्ट में देखी जानेगी तो य इसकी अगर जांच की जाए तो क्यों लगी कैसे लगी कैसे पाया गया क्या चीज हुई कुछ घटना से हुआ कहीं से आग आई या गर्मी की वज़े से हुगया है पत्थर के टकराने से हुआ तो सारी चीजे उस पर बहस की जाए सोच जाएगा तो यह कहते हैं अवस्था अब इसमें फैक्ट कोई भी घटना होती है तीन जीज़े जरूरा आती है कि डैफिनेशन बनाई गई है लेकिन यह प्राकरतिक ही है ऐसा अगर देखा जाए तो यह तीनों चीज़ें अपने आप आप आप्टमेटिकली होती हैं आपके साथ हमारे साथ सब के साथ होती है और सबस्ता में मैं स्टैंडिंग पोजीशन में हूँ जहां पड़ाना सब्सक्राइब साथ सब्सक्राइब में मेरे हाथ में मारकर था रिया हाथ में चीछ और चाकू रखावजा था या कुछ और ऐसी गटना उनका रिलेशन देखा जाएगा तो यह सारी चीज़ें इंपॉर्टन हो जाती है तो यहां पर इसको हम योग हो जाएं जानने के लिए उसको समझने के लिए हमें मालूं पढ़ने लग जाए परसी वाई सैंसे हमें हमारा ज्यान हमारे समवेग हमारी चितना हमें मालूं पढ़े कि वो चीज़ है वो ऐसी थी, वो ऐसी है, वो ऐसी रही होगी, इस तरह से हम परसीब करें, उसको पहचाने, समझे जाने, कोई भी चीज मैंने आपको बताया, बहुत सारी चीज बताएं, तो उस समय उन चीजों को समझने के लिए जब पूछा जाएगा, कहीं केस होता है, कोई मैटर होता है, तो पूछे जाता है, कि आप वहाँ थे, आप नहीं थे, आपने क्या सुना, आपने क्या देखा, आपने क्या समझा, तो ये सारी चीजों परसीब की जाती है, मैं केस को बढ़ा के बात करता हूँ, जैसे आपके घर में, सुबह सुबह कोई काम चलगा, घर करते रहती है, क लोग कोई काच का ग्लास तूट गया, अब ममी आती है, तो बेटा तुम कहा बैठे थे, कि ममी में यहां बैठा था, मैं कहा बैठी थी, वह वहां बैठी थी, तो ये गिर कैसे गया, कि भाईया वहां से निकला और इसकी कॉपी, या इसका जो शैट का, इसने जैट जो थी पैंटी से हिल गया, इसकी टेवल लग गई और ये गिर पड़ा, तो ममी ने क्या क्या चीज़े पूछी, कहां पड़ थे, कैसे थे, परसीड किया, तो आपने जो भी कैपेबल थे, और बीग परसीड बाई सेंसे, सेंसे से आपको पता चलना है, बुद्धी लगा रहें, सेंस लगा रहें, विमाग लगा रहें, कि हाँ, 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 यह उगा था, इस तरह से यह गिर गया, या कोई चीज ऐसी होती है, जो आपको जिन जीओं का भान होता है, मालम होता है, कि तुम से किसी ने गाली थी, तुम कहां खड़ेते, कैसे खड़ेते, तो यह सारी क्प्स अध decorator, है कि मेंधर कंडीशन, कोई मेंधर कंडीशन किसी के दिमाड में कुछ बन जाए, मेंधर कंडीशन के मुझे तो जॉब ली है, मुझे तो आज पूरा का पूरा एक चपे ni चाप्तर याद करना है, मेंधर कंडीशन, जा कुछ नेगेटिव बे में कि मुझे दोखा देना है इंटेंशन ऐसी है उसे एक तेम मारना है या इंटेंशन है कि उसकी जो गुड़ फेट में मुझे उसको आठ बहुत सारे पैसे देने हैं गरीब है वह पैसे देने हैं यह सारी क्या है कि मेंटल कंडिशन है इसके लिए विक्ति कॉंशियस हो जाता है कॉंशियस में सच्चेत हो जाता है जिसका उससे बोध हो जाता है ज्यान हो जाता है मालूप पढ़ जाता है अपने से से अपनी आंकों से अपने कानों से अपनी स्किन से अपनी टंग से कि यह चीज कड़वी है इमीड़ी है यह श सोचोर। बूल जय्दा हो रहा है आवाजिया ड़ाए है और शनारि कए कुछ हो रहा है जगडा आए बछे पड़ रहा है जबड़ पर पॉजय है कि और या कोई वी ची Troy Сам जब भुटा रहे है या फिर कि시다 कि रहें गंध तरह दिनका है या दान या अच्छ है यहां इसारी च कि अच्छा लग रहा है इस तरह से करेंगे तो आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा यह बहुत खूल के समझाने कोशिश की है कि इसमें कुछ पॉइंक से हैं कि और जाएं और एक्सिस्टेंस तरफ ऑफ माइंड जब इस्तित है एक निश्यत अवस्ता में पहुंच जाएंक हा यही गताएं कि आप महां खड़े थे आपने गारी आते जाते देखी सकार की ती रेड क्लिर की थी शा हुआ आपका पॉजिटिव का आप महां गए दर्वाजा खुला था दर्वाजा खुला था और अंदर अंकल थे वो कुछ न्यूज पढ़ लाइए तो यह क्या है पॉजिटिव फैक्ट है जिसमें हम एक्सिस्टेंस ऑफ सर्टें इस्टिव माइड की इस्थिती अग्दम सही सही बताते हूं इस पॉजिटिव फैक्ट नेगेटिव इसका उल्टा नौन एक्जिस्टेंस ऑफ सर्टेंस टेंस जहां पर आपका माइंड में आपसे पूचा क्या आप वहां थे चार बजे गई थे तो चार बजे नहीं शायद रहा होगा पूल गयों गाडी का रंग इस ब्लू अधा आप असमन जिसमें वह डाइलेमा में वह तो आपको डाइलेमा ही जो दुविदा यह जो नेगटिव फैक्ट है कि आपकी जो स्टेट ओफ माइंड है वह जैटली नहीं बता पा रही है डैट इस नेगटिव फैक्ट अब नेक्स पूण जाता है मैटर शुक्त में रूने है एनिति नृण है कोई बीची सब्जेक்त नतिम medo हम एनना पिंडाओ घंडर में दिएर और कर दिया जाए that is matter of fact or matter of law to which the court will take judicial notice matter of law judicial notice लेता है वो हो जाता है matter of fact can not be proved by evidence जिसको evidence से प्रूब करने की जरुवत नहीं है और नहीं किया जा सकता है कोई चीज प्रूब्ड है judicial notice लेता है जिसमें court और जिसमें जरुवत नहीं है evidence से प्रूब करने की that is matter of law और यहां पर प्रूब करने की जरुवत पढ़ती है और subject to testimony test करने की परिक्षण करने की जिसमें जरुवत होती है test करने की तो वहां पर matter of fact matter of law तो दोनों ही इसमें मैंने आपको point बता लिए matter of fact matter of law जिसको test के रूद होती है जिसमें judicial notice लेता है और यह नहीं कर सकता है तो यह बहुत मैंने सब्सक्राइब कोशिश किये तो यह वीडियो आपको कैसी लगिए किती है न cabbage बताए कुझ अगर्शाइब करें रिजस मुझे बताए और किस तरह से मुझे से करें और नहीं जाँता हूं कि आप कमेंट करें कि और वांटर प्रेशन क्लाउस को हम आगे बढ़ाते हुए सेक्शन 3 के नए पढ़ाब पर आगे बढ़ते हैं और दूसरा पढ़ा हमारा फैक्टिन इशू मैंने आपको पैदे बताया है रेलिवेंट को बताना चाहिए था लेकिन मैंने फैक्ट के बाद सोचा कि फैक्टि वीडियो को तो आपको फैक्ट और फैक्टिन इसवाद मुद्दा क्या है कि विवाद क्या है कोई जगड़ा अगर होता है कोई बात होती है तो उस बात में अगर दो लोगों में या दो पार्टी में दो जन में कोई बहस छड़ जाए और किसी बात को लेकर ध्यान देना जिस बात को लेकर वो बहस छड़ी हुई है वो बात ही क्या बन जाती है fact in issue मतर बिवादक तक्थ यह तक्थ है कि इसका मकान राम का या श्याम का मकान यहां है या नहीं अब इस बात पर प्रश्टी बन जाता है कि मकान राम का और श्याम का है या नहीं अब कोर्ट यहां पर इशू तयार करेगा इस पॉइंट पर कि मकान राम का है या मकान श्याम का है तो मुद्द क्या बना वो मकान तक्ति जो था हमने फैक्ता मकान उससे बन गया इशू तक् कि मकान है राम का है मकान है श्याम का है लेकिन नतना गया कि कि उसपर हो भी लडाई वह वहाद लाया उस्याम की तरफ से दोनों बहुत चलने के वाद जो मुद्ध और दो पाब चुरी वही इसु है तो यहीं कि क्लास में स्टुडेंट है और टीचर आके कहता है कि बच्चों बुक निकालो अपनी और बच्चे बुक निकालते हैं लेकिन उन में से एक बच्चा बुक नहीं निकालता है मोहन के कहने के अंसार लेकिन रोहन के कहने के अंसार उसने बुक निकाली है या उस खुद के कहने के अंसार उसने बुक निकाली है वाली उस समय टीचर कहता है कि बुक निकाली या नहीं निकाली है तो वो कहता है कि सर इसमें बुक निकाली है वो खुद कहता है सर मेने बुक निकाली है लेकिन रोहन रोहन जो कहता है कि इसमें बुक नहीं निकाली है लेकिन वो दोनों के रहे हैं सर बुक निकाली है लेकिन रोहन नहीं कह रहा है सोहन और खुद्विक्ति कहरा है कि मैंने निकाली है बूप पढ़ने के लिए यह मामला जो है बन जाता है अब यह इसवाइशु बन जाता है अब यह मुद्दा बन गया पढ़ाने का तो बाद में कि बुक निकाली है उस तूडेंट ने या नहीं तो पहले इसपर सोहन भरके अलग नाम नशुठें जों को ने लिए का नाम parameter और करना सिटार चैला करें करेंने मिमके 2020 पहले लेकिन दोनों में से किसी दिया जाएगा कि साक्ष दिये जाएंगे उस चीज़ को मैं बता हूँ आप बाद में लेकिन बुक तो थी यह जो बुक थी हो तो फैक्ट हो गया लेकिन जो आपस में बहस शड़ गई जिस विंदू को लेकर कि बुक है स्टेला की या भुक है रॉब उसकी पीटर की तो यह बन गया फैक्ट इन इशू इसी सरा लुदहर से आप आम भाशा में आम जमीनी से जुड़कर जमीनी से जुड़कर आप समझेंगे तो आपको यह लोग को अथ अच्छे से समझ में आएगी अदरवाइस यह परेशान कर देगी अब डैफिनेशन को समझें इसी एक्साप् का तो और खुद बन जाता है स्वैंग से यह अंट इसे इसी बेंगए तो यह इशू बन गया है लेकिन दूत्रे फैक्ट साकर और भी आकट के दोस्त कह देती हैं या कोई और कह देता है या उसका नाम उसकर नहीं लिखा हुआ है या उसको और उसकी मंबे ने जो पैसे दिये थे उनसे साबित होता है कि इस तरह ने उस दिन खरीदी थी बुक पैसे किताब के लिए गए थे इन connection with other facts other facts से उस दिन मालूं परता है जब कि रोबर्ट को पैसे नहीं मिले दिये रोबर्ट की जिम में पैसे नहीं दे जिस दिन वुक खरी दी नहीं भुग थी तो यहां पर other facts से हैं फेक्टील इशू बन सकता है कोई चीज यह दो दो पार्डियों आप बीच में दो बिट तो यहीं से बादम पर जाता है एधर बाइशाल खुद से या अधर फैक्ट्स तूसरे फैक्ट्स से मिलकर बन जाता है अब क्या इसको दोला और खोला गया है खुद से या किसी अन्य चीज से एनी फैक्ट कोई विप्र पैसा कोई तत्व सकता है आपके पास मोइल है आपके पास बंगला है आपके पास कोई चीज आपे देखी है कोई चीज आपर सुनी है किसी चीज से आपको इंटेंशन आपकी मैलेस इंटेंशन है या आपका गलत भावना हैं सारी चीज तत्रेंट कोई ऐसा तत्रेंट कोई चीज प्रजेंट है या नहीं यह अस्त्त मालूब पड़ता है से कोई अको दिखाया जाता है यह जाता है सुना अँछा मरतोरने तो ऑस मंदिर की बहूत मानिता है उस् उनागे उस मंदिर की मानिता यह अगजिस्ट हुई उससे इससेंस की citizens is यूँ कहता है कि यार मैंने सुना है मंदर के बारे में मुझे नहीं वालबना को यह सा मंदर है यह नहीं है तो इसी की आपटना ही नहीं है किसी मालूम पड़े यह ने चाब प्रकरती मालूम पड़े हां उस जगे पर वो मंदिर उपस्तित है या इस तरह से बना हुआ है उसमें महराम लगे हुए उसमें क्या कहते हैं स्थापत्य कलाका प्रेयों हुआ है उसका नेचर कैसा है उसे मालम पढ़ता है या एकस्टेंट उसका विस्ता वो मंदिर के मैं देखते हैं कहां कहां तक उसकी फैलाव है कहां कहां तक उसके अंश्पाय जाते हैं या कहां कहां तक उसका गेट पड़ता है या हम देखते हैं कि मंदिर के चोटे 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 और चोटे यह सब मंदिर हैं चोटे मंदिरे उसी से चुड़े हुए वो कहां तक हैं और एरिया में खांव सकता हरा है किदने लोग जाते हैं कहां तक उसकी मान्मिता है एकसटेंड यह मंदिल कोई होता है एकजांबल बार के वारी पैसे है मनें कोई हुआ है यह उल्तिता टत्त को बनाती है उस त۔ से एक्जिस्टेंस मालूम पड़ती है इसका नीचर एक्सटेंट मालों दशेरी आम है यहां नौर्ट इंडिया में बहुत मिलता है तो दशेरी आम के बारे में जो लोग जनते हैं उसकी मैंने ज्यूशा खीट बर्ले वोले कैसा हम भूते ही कोई मैंने आदाश्यां मुंदी जिसको मालब भी न है कि यह इसा होता ही नहीं है खुआ है कोई नाम आप से बूल दिया तो फिर को नाउन एक्जिस्टेंस वह यह ईन्हें और से नीचर क्याम कैसे शेप होती है को इस त में आपको बदा नहीं कोशिश कर रहा हूं अपराप से जुड़ी हुई हैं चीजें कि आपने मुर्डर होते देखा मुर्डर हुआ वहां पर एक्जिस्टेंस हां सब हुआ मुर्डर नहीं हुआ वहां लोग भगे भगदर मची कि ऐसे भगदर नहीं लोग चिला रहते भागो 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 तो यह क्या नेचर था अपर अपर दूर दूर तब बात पहले थी कि हाँ अभी जैसे और यह ऐसे चीज़ें कि अधिस्टेंस नॉटसेंस और इसका नेचर और उसका एक्स्टेंड तो यह सारी चीजह शेये से मालूब पढ़ती है एक्सार को से यह कननेक्शन देर्स और सब्सरी मालूम पढ़ेंगी कि वह अपने आप में इतनी आक्रामत हैं या आपने है एएन है जो सब्सक्राइप से एक्षञ्ट मालूम पढ़हन करता है ऑब एनी अडनाना है जो लंग है कि आपका मोल्य व beings honey in eh आपका राइट है राइट किसी चीज को करने का आपका अधिकार है आपकी लाइबिलिटी है आपकी ड्यूटी बनती है जिन्मेदारी है आपकी यह डिस अबिलिटी आपकी निले होगे ता मतलब कोई existence है non existence मदलम Stress कोई चिसकी उपस्ति है existence है और उस existence में आपका राइट बनता है आपका अधिकार है मेरा यह अधिकार है मैं कि इस छहाँ में यूज करेंगे ही अधर की उपस्ति है अपने आपने क्या है किशास है उस से वहार कर दा है उसमें रहने का दूसरा किता है इंगे lub हुए है रहने का यह प्यादा के इसे ठाल हम कन ए इंग मेरे को करते है के राइंट के जुए एक शेर आ एक्सक्राइब नहीं है नीचर एक्स्टेंट सारे चीज़ों में जया है राइट को लगाएगी लेटी लेटी आपकी लेटी किसी काभी को करने की आपने को नहीं किया लेटी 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 वह कहते हैं कि मेरी लेटी आपकी बड़ा ओपिसर कहता है कि आपका यहांपन लेटी बनती थी यहांपकी किसी जिसको करने की जिम्मेदारी थी वो कहते हैं कि मेरी नहीं थी तो यहां पर दो बातें होगी नहीं थी और नहीं थी यहीं से बना डिस एबिलिटी किसी चीज़ की डिस एबिलिटी निल्योग गिता मतलब वो चीज उस लायक है ही नहीं डिस क्वालिटी न ही है निए उसके परने को जड़े को कोई चीज हो सकती है कोई बीएग पैदा होती है दो सकती है दिसकार बहुते हैं लेकिन द्रश्रेब दिसकार करता ही है जैसे साथन के यह यह अब करता है ऐससरी करता है तो यह में सुपैदा कर दा आफ दिस ओर्いた पुत है हम कि इस उस्विके र३ा राट रूबान की जाती है असर्टेज या या और दिनाइड प्रतक्षन किया जाता है मना गयाता है कोई चीज यह तो कहेगा कि मेरी है कोई पीज़े रगे मेरी नहीं है चापू मेरा नहीं है नेगेटिव चीज़ों के लिए गया हो लेगे यह मेरी पस्टल नहीं है को दो इसकि पहला। हमारे कोई कहेगा यहाँ यह संप्थी मेरी है कि तुरह कàngता है नहीं है नेरी है तो यहांंद आप थेलीं हेला संपथी चार्ट आय तर आपने आपको एक फैक्ट है ऐस और बसें 은 बटा parlar एन्यां यह disability बनती है कि वो disability करता है कि आप की योगीता ने बनती है बरहने की आपकी liability हो सकती है किसी चीज़ को यह property में liability नहीं बन रही है लेकिर right तो बना है तो यहां से थ्याक्टर इशू पहला होगा asserted करेगा या denied करेगा सुईकर करेगा या मना करेगा किसको इन एनी सूट और किसी सूट में ये किसी कारवाई में किसी सूट में ये किसी कारवाई में मना करेगा या हां करेगा कोई सूट है कोई कारवाई है कोई मामला है मना करेगा पर यह सारा क्या है यह इसको डिफाइन किया लिया है बहुत इजी तरीके से मैंने समझाने की कोशिश की है इसको फिर एक पर देख लेते हैं कोई फैक्ट इन इस्जू कोई भी कह सकते हैं कोई ऐसा फैक्ट है मालों अ ने लिए तो अपने आप में या इन कनेक्शन विद अधर दूसरे से जुड़कर अपने आप में या दूसरे से जुड़कर किसी existence को या non-existence को या किसी के nature को या किसी के विस्तार को extent को को जिसमें उसकी राइड है लाइबिलिटी है उस विक्ति की जो आप विक्ति जो चीज़ को उठा रहा है तो यहां मना करता है तो जहां मना करता है कि जिस पर आरुब लगाया गया है तो यहां पर फैक्टन इशू बना तो यहां पर फैक्टन इशू को समझने के लिए मैंने जो प्रॉसेस बताया है आप इस प्रॉसेस से करिए आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा इसमें जमें आता है यहां पर जो इंशंद की बात कहीं निसकर में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है से सच्छ Què reasons साथ कि आे जनुकुट इसके समयंहेंगे तो σब्स्तेस जाता हम इसे अपक्रीशल बन यह नहां अगना है अंडर सेभी पर सेड़ यह कहीं इसुव है कोई मुद्धा है इसी सब्सक्राइब कोई तत्त पर कोई विवाद विवादक हो गया है वह इसको फोड़ा रिकॉर्ड कर लिया गया है तो किसी फैक्ट को लेते हैं और उस फैक्ट मार दो विक्तियों के बीच में प्लाइटेप और डिफेंडेंट के बीच में कोई मुद्धा बन लिया और जिसको कोट ने अपने संग्यान में ले लिया है रिकॉर्ड कर लिया है की लाटने चांचक्व और द mirac ऐस वकुर्ट ने रिकॉर्ड किया अब उस रिकॉर्ड को जो अफैक्ट है उसको यहाँ तो असर्टिट किया जाएगा इनकी आनसर जब कोडेगा आप जबाद दीजिए तो या तो से हैं डिख मेरा मेरी चीज है यह मेरा हम बनता है या करेंगे कि नहीं बनता है या भी नहीं है इस तरह से जो वहां पर उस रिकॉर्ड जो इशू है जो इशू है यह वाला इशू जो इशू रिकॉर्ड किया गया है मामले में कोड द्वारा इसी को गहिए इशू तो इस्टेट्मेंट जो भी ऐसा इशू रिकॉर्डड बाइद पोड असर्ट इन आंसर इसको और फैक्ट इन इशू तो यह एक्स्पिलेशन में कहा गया है सिवल मामले के लिए तो यहां पार एक और इंपॉर्टन बाद में प्रिंसिफल पे क्षट आक स्वूण को अलग से सकते हैं उसय है और यह सो और वी यह बहुतिया है जिसको हम बोने हैं टर गडर प्रजान और प्रध का मतनथ है जिसका हुआ है मेल मुह क्यर वैंट मुझे कर और मुझे कर आ Einsatz करने के लिए कियो कैसे कैसे आपको कुमीडieo को और चाहते हैं किन चीजों को और समझना चाहते हैं अविडे इसे में कुण पूरा चलते चलते हैं और जब तक प्रड़ाई को नहीं पकड़ाइंगे तब तक सेलक्षिन नहीं हो सकता है तो यह छोटी-छोटी चीज़ें बहुत बड़ी हो जाती है कि अबिन का करवा आपको質 कर्वा लेकिन मैं कि व होगी आ पर आपको आपकोण और आपको देखना होगा थी कैसे आपको लुक्ड़ होता है वहाँ पर मेंचीज और ऐना आए और कौना है कौन्सी चीज़ कौन से चीज़ कर ने है कि वर्त्टति लिगने है कौन सा केस लो जोड़ना हैं और किस तरह से उसका पैटर्न होना चाहिए बिगनिंग में क्या लगना चाहिए उसकी एंडिंग कैसे करनी चाहिए यह सारी चीज़ें में बताऊंगा आपको प्लीज कमेंट करके मज़े बताएं और इंटर्पेटिशन को आगे बढ़ते हुए मैं पिछली वीडियो में आपको प्रक्ट की बारे मताया अब बताने जारा हूं आपको रेलिवेंट की बारे मताया वह बताने जारा हूं आपके सताष wil के बारे में project добOUT क्या होता है document जिस्सी में कहते हैं तसताया ड़स्था fright commerож को अगर आम भा श्रमाखे इस हरल जो ी कागजी रूप में पेपर के रूप में या किसी जमाने में पत्ते भी लिखा जाता या किसी शुरा लिखे जाने के रूप में अगर कोई चीज लिखी जाती है तो दस्तावेज माना जाता है करेसे सरल वाशा में लेकिए अगर हम टिपिकल वाशा में देखिये से तो यह दस अगर नहीं होता है है। टॉकुमेंट को के सरी कहीं भी जया चाए फिरोग लगाों दीवार लगाओ किसी प्लेट पर लिखाओ धातु ड़िट पर लिखाओ छो फोटोग्राफिय प्रेंश ट्राइब करदा दिया है कि पुछ मजाखिय टाइप का कुछ बना दिया है जैसे अपने देखा नीतां के फोटो मजाखिय मना दिया जाते हैं तरह कर रहा और चाहिए कहिन दॉक्त कि लिखा हूँ छेपा हुआ है बाद में मिलता है कहीं भी किसी भी तरह से किसी भी जगह पर कहीं कुछ की लिखा हुआ है अब देखते हैं को कोई भी पदा इनी मेंटर एक्सप्रेस एक्सप्रेस कर दिया गया है इसको वर्नित कर दिया गया है देस्क्राइब है यहाँ पर भी डिस्क्राइब बडन से मतलब एक्सक्राइब दिखा दिया गया है सबस्त कर दिया गया है और आपक्राण जा गुरुगरंत हो जा आपका महावारत लोगता हो या पी टेक्स्बुक हो जा कुछ भी हो मैप हो उन पर जो इंडिया गया है मैं या इस तरह से दिखाया गया है किसी तरह से कुछ भी बता दिया गया है वह सबस्टेंस किसी भी चीज़ पर स्कूर्य कुछ भी हो सकता है किसी भी लिख दिया गया है वाइए किसी की साधन से उत्रमान निशान बना दिये आदिमानत के या किसी ऐसी भाशा जाके यह किसी ऐसी बाचा में कोई ऐसे निशान है जो पूछ या कोई संकिति भाशा होती है यह पूए अपराद करने जा रहा है तो उसमें चाहिए कि लिए लोगों को मारूंगा तो उसमें बनाएं कि इस तरह का एक अपना परटिकलर पाका निशान है तो वह बाइब मोर मींस देन वन या इनमेंसे कोई भी एक उन्हों या सारे के सारे हों कुछ भी और भी हो सकता है वह सारे के सारे क्या है यहां पर है इंतेंट तो भी उज़्ड que 아니면 यूश्ड कि यज़के इंटेशनली इंदेशन जांद भुच वाम कोई हैं इंटेंट इंटेंटेंट अहलगी जासकते हैं तेंड़ेड इंटेंशन देGrand The लिखता है इसकी संभावना है कि फॉर्द पर्पॉस ऑफ रिकॉर्डिंग मैंटर्स मैंटर्स को लिखने के लिए किसी भी तरी से कोई भी चीज यूज की जाती है फिखर स्वेंग यह बाइंबोरी निए किलावा कुछ इन सारे चीजिए के साथ किसी भी सबस्टेंज पर लिखा जाता है तो सल्कसार चाहिए है डॉक्वुमेंट्स है अगर पर कर शलियो आगता है इसे फिर सावुछ जाता है किसी भी आगता है उसका स queste विडियो ओड्वी यह फौटो ऐसे जाता है पूब हमारे इस तरह की विस्ता हमारी Perm Т fen JA रहा है उस-ब फ़ता सकते हैं इस तरह से किया जा सकता है तो यह सारा का सारा डॉकुमेंटेशन था अब यहां पर मैं आपको पता हुआ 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 है यह सेक्शन सक्षेन डिया हुआ है मारा सक्षेन सFC Alabama जिसे वीडियो बनाओंग नहीं सब्सक्राइब इन हfat به अंसे पली मैंने अब फ़ीज सब्सक्राइंब उसक रिखाय और यह साथ है। पर लोस्त पाइल में दिया हुआ है उसक्षण को मैं आपको इन वीडियो अलग से बना जो इसको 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 निए पॉब्लिक होता है जो जनरी ही यह पर होता है सबीके लिए लेकिन जो प्राइबेट होता है तो यह नहीं दिखा सकता है चाहिए वो डाक्षाने की चीज़े हों यह किसी वक्ति का प्राइबेट खुद का कोई अपना डॉकुमेंट्स है तो उसे नहीं दिखा जाता है जब तक कोड का आदेश नहीं हो जाए तब तक प्राइबेट डॉकुमेंट्स को डिस्क्लोज नहीं किया जसकता है और पब्ल जो फाइड लिए गीता एक व्राण है कि आपका वाइबलस है सभी के लिए गुरू गुरंध है वें चीज़ें तो इस तरह की चीज़ें हो सकते हैं यह फ्राइबेट में यह वीडियो प्र्याइब में अता है तो यह छोड़ी सी वीडियो थी और ज्यादा समय लेंदेक ह हुए यह वीडियो आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट करकी बताएं और जदर से आपने दोस्तों को ही बताएं कि यह अविडेमिस का चेप्टर शुरू हो रहा है जिससे उनको भी फाइदा में सके और हम प्रलिम से मेंस तक की द्यारी कराएंगे जिसमें सारी पूरी चीजें लेकिन आप मारे साथ बने रहे हैं तो आप इसे बहुत ध्यान से देखिए और समयने की कोशिश करिए इंपार्टन है उन्हें जा रहा है जो मैं डियाग्रामिक फॉर्म में बता रहा हूं जो डियाग्रामिक फॉर्म में जो बताने का तरीका मेरा जो है है तो आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा यह इस तरह से मैंने कोशिश की है बहुत अच्छे से करने की इसमें काफी सारी मेनद भी लगती है और मैं नहीं तर लगा हुआ हूं आप लोगों के लिए आज में लेकर आया हो डाली में डाली में फैक्ट कौन से होते ह लिए मैं कि कोई चीज में है या नहीं ही तो सबसे पहले में डाली में को देखेंगे जैसा कि आप जार्ते हैं कि एक जैलिमेंस फ्कों मैंने किया गया है जो आपनिश के त्वाइनकेर्या आं इसको गलत होगा लेकिन यह इंडिकेशन करना सभी माना जाएगा तो यह जो definition clause है interpretation clause है यह निरोचन जो खंड है इंडी में कहें तो तो इसको define नहीं करता है यह relevant is not defined in section 3 इस section 3 में defining किया गया है only indicate करता है क्या कहता है one fact is said to be relevant to another effect relevant दूसरे से तब कहा जाएगा जब वो जैसे मैंने connected हो आज है connected हो दूसरे से तब वो relevant महाँ जाएगा connected with fact and issue और with relevant fact fact and issue से relevant हो गलाग जो आपका फ्रेक्तिन इश्यू है विवाद तक तक्ति है जिस पर विवाद हो रहा है या विवाद पैदा हुआ है मामला विवाद का बना है वो connected है या दूसरे रेलिवेंट fact से कोई fact ऐसा है जो relevant fact से connection बताता है कोई भी एक जर्द लम जैसे सकते हैं कि कोई विक्ति है अगर वो मार्केट में जाता है और वहाँ पर मर्डर होता है तो मार्केट में वो जाता है और वहाँ जो मर्डर हुआ उसकी connectivity देखी जाएगी वह सुर्वेक्ति के हाथ में या उसके थेले में खंजर पाया गया हत्यार पाया गया धारदार तो मार्केट जो गया किस करण से गया यह इसकी रेलिवेंसी है करेक्शन दाता है जो फैक्ट मिला है जो तक्थ मिला है कि वह इसकी का जाना और जो हत्यार मिला वह भी एक फैक्ट ही है जो आपका कोई मेंस के सेंस में तो नहीं लेसकते हैं लेकिन तरह से छबूत बनता है लेकिन हो जो जो किससे कर र हैक्ट कर्एक्ट मर्डर हुआ यव है इसा बन गया है मामला ऐसा बन गया है वो उससे connection बताता है उससे एक fact दूसरे fact से जुड़ता है मैं किराय पर रहता हूँ और सामने वाला बंदा रहता है हम दोनों में लडाई हो जाती है और उस मुद्दे पर कोई ऐसी बाद जो उसने कही या मैंने कही या तीसरे से मालूम पढ़ी अगर वो तीसरी बात मेरी किसी बात से हम दोनों की लडाई से connect होती है तो वो relevant होगी वो कहता है कि इसरा विक्ति हाँ मैंने इन दोनों को एक बार दो बार लड़ते हुए गाली गलोज करते हुए सुना है और हम मैंसे कोई गुजरे को मार देता है तो तीसरे विक्ति का बयान या आसपास के लोगों का जिनोंने हमें लड़ते हुए कई बार देखा है गाली गलोज करते हुए सुना है तो कहीं न कहीं connection बताते हैं तो यह relevance ही बताती है connection यह connection दिखाए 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 वह एन वान इस connected to another one had expect to be relevant एक तक आजाता है relevant जब उससे दूसरा connect हो यहां चुड़ा हो विद फैटिन इशू और रेलिवेंट पैस इन एन्य ओफ द वेस किसी भी तरीके से इन एन्य ओफ द वेस किसी भी तरीके से रफर्ड जो रफर्ड है यहां पर तो रेलिवेंट सी ओफ एक शेक्शन अंडर सेक्शन फाइफ तो 55 चैप्टर साथे फाइब से लेके 55 तक जितने भी सेक्शन दिये हुए हैं उन सेक्शन में कहीं भी कोई रेलिवेंसी आती है, कनेक्ट होता है, किसी भी तरीके से जो बताया गया 5 से लेक्टी 55 तर तो वो रेलिवेंट फैक्ट माना जाएगा, समझ में आया? तो सिंपली देखते हैं, एक फैक्ट सब पहा जाएगा रेलिवेंट, जब वो दूसरे से कनेक्ट हो जाता है, फैक्ट विशू या रेलिवेंट फैक्ट किसी भी तरीके से जो सेक्शन 5 तू 55 में दिया हुआ है, चैप्टर सेक्ट में, तो यह मैंने सेक्शन को खूल के अध बजाया हुआ है, इसी तरह से अगर आप एक्जाम में लिखते हैं, तो आपके में समझता हूं नमबर ज़्यादा आएंगे, बजाए डैफिनिशन को आप सिंपली लिखे आते हैं, वो माना जाएगा सिंपली में रटा हुआ है, तो आप इस तरह से डियाग्रामिक फॉम म बनाके बार-बार देखेंगे, तो आपको दो से चार बार में बहुत अच्छे से दिमांग में सेट हो जाएगा, तो मैंने आप बता लिया कि जो डैफिनिशन नहीं जुए है, यह के बल इंडिकेशन करता है कि रैलिवेंट फेक्ट होता क्या है, रैलिमेंट फेक्स को हम इविडेंट फेक्स भी कहते हैं, रैलिमेंट फेक्स क्या है, इविडेंट फेक्ट भी है, क्योंकि यह जो आपकी साक्षिक बताता है, साक्ष को कहीं नहीं धखिलता है, साक्ष की तरफ पीन नहीं मोडता है, उसकी तरफ पुश करता है, उसकी तरफ ले जाता है, इसलिए यहां पर रेलेवेंटरी फेक्ट भी कहते हैं जहां पर रेलेवेंटरी फेक्ट भी मान सकते हैं क्योंकि वह एविदेंस वर्प करेगा प्री यह एक लिटन वड्ड है जिसका मनलब को तरें दीग्री और अग्रूवेटिव पौरस्नी और इस एक करते हैं कोई ऐसे फैक्ट जिसमें प्रोडेटिब फोर्स सो प्रोडेटिब फॉस मतलब सकते हैं परकी हूई कोई चीज और तपा तपाया हो दो कुल दिवेशने उसका मैं वह मतलब कह सकते हैं तरहसे प्रॉड फांग और सिस्में प्का ऐंस परका हुआ material बाहिए तो इसमें कोई फैक्स है कोई भी हत्यार देखा गया वहां पर रही है यह किसी आदमी के वयान दिए गई तो वह ऐसे हैं बिल्कुल एक दम परके हुए हैं हाँ यह सही है और बेख्युल 100% सही शौक्प प्रिक्षट सही है उसे हम बोलेगे प्रोभीटिव फोर्स है उसमें प्रोभीटिव फोर्स मनी जाएगी और आगे दी केसे है आर्वर्सिस रिचर्ड्सन का लीडिंग केसे बहुत इंपॉर्टेंट रिचर्ड्सन इसमें एक लड़की की हत्या कर दी जाती है क्योंकि वो घर में अकेली थी और उसको हत्या करने करने डार अंतालेंगे तुम का्न जाने का तो वहां पर जो मोका मिला चल लड़की अकेली वहां लाइज इस में जाती है कि उसकी हत्या को सकती क्योंक्सिवा तक zł Carolina क्यों कर अ उसका घर पर अकेली होना और उसका प्रवेश करना तो यहां पर कैक कनेख्टिविटी है यहां वक्ते सब्सक्राइब है गई तो अधर वाइं वहनान संट्टे दू अधर वन फैक्ट वह एक फैक्ट है कि वहां धर्मंध अकेली है एक व्यक्ति को अबसर मिला जाने का और वो उसकी घर में प्रवेश करता है उसकी हत्या कर देता है तो यह करेक्टिविटी है इसी को कहते है रेलिवेंसी सुसंगत्ता पहिदा होती है तो यह बहुत अच्छा कि इसे लीडिंग के से आप इसे याद रखें और इसे जरूर ल लुए और अवामज़ना है लीडिल रेलिवेंसी अледलो झाल रालीकक इमलेस्पी टार्क केंव है कि अउचित कर affiliated सुसंगत्ता ताकिक सुसंगत्ता विलिदुक एप ज कानून कहता है जो लू कहता है मोडühr को और कप जर्थ जरी है कि 15 अपनी बात रखने esfें किसी अन्य तरीके से देट इस लॉजिकल लीगल रेलिएंसी व्यापत है एक्स्टेंड़ है यह एक चेकर के संकीन है नेरो है इसमें कुछ मैंने चीज़ेंदी की डाल दी है वर डाल दी है यह इस दिए दिए इस दिए नेरो फॉज एक चैनल यह एक बड़े फोर्म में वह लिए उसका यह चोटा इसा लॉजिकल लिए लिए तो यह एक बड़े फोर्म में उसका यह पार्ट माना जाएगा यह दिए गए जो भी प्रोवीजन से 6255 में से एक या अधिक प्रकार से सुसंगत हो सकती है मतलब लीगल रेलिवेंशी को आप 56789 10 11 12 13 14 ऐसे कटे चले जाएं 55 तक किसी में एक प्रकार से या सभी प्रकार से यह सुसंगत हो सकती है यहां पर यह दिए गए जो प्रोवीजन से उन से नहों कर किसी अन्य अलग रहें से संसक्त होती है मैंने आपको बदाया लॉजिकल तर्किके जरीए तर्किके जरीए इसमें यहां पर रेलिवेंशी दिखाई जाती है अगर जहां पर लौ नहीं मिल रही है तो कही नहीं किसी और करीके से आप जिरुस्कुरूंडेस में जाकर या किसी और तरीके से हम मानम अध़कारों का मापदन लेकर कोड क्या करेंगा इस जो लीगल रैंशी इसको देखेगा लाजिकल करके अपने तर्किके जरीए वकील वह्स करेगा मैं तर्किकी प्रतेव लॉजिकल रेलिवेंट इसक्ट है प्रतेव जो लॉजिकल पर जो बनाया गया प्रक्ट है अनिवारता लीगल रेलिवेंट है तर्क के अनुसार जो दिया गया कर दिया जाए तो प्रतेक लीगल रेलिवेंट फेक्ट अनिवारता लॉजिकल रेलिवेंट नहीं है तो यह मैंने दोहों का डिफरेंस बता दिया है चोटा सा यहां पर समझेने के लिए और यहां पर मैंने डेविनेशन को क्लियर कर दिया है और यहां का चुट चुट क्ट्रेशन को को खोल कि आपको मैंने समझा दिया है तो आपको अगर यह वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज मझे कमेंट करके बताएं और मुझे मोटेवेट करें कि मैं आगे और वीडियो को बनाओं और यहां एंड वांग कल एक्ट को बाएं और वांग को बनाओं तो यहां पर मेरा प्रियास रहेगा कि आप एक्जाम को पास करें क्लियर करें और जल्दी से जल्दी करें और इस वीडियो में मैंने इतना बता दिया है कि कोई क्वेश्चन आपका प्रूलिम्स में बाहर नहीं जाएगा बात रही मेंस की तो मेंस में अगर आप क्वेश्चन लिखते हैं तो इसको आपको 101% लिखना ही पड़ेगा कहने का मजब है कि इसके बाद मेंस का और स्टेप आप लिख सकते हैं तो यह प्रूलिम्स और मेंस दोनों के लिए बहुत इंपॉर्डेंट है और कोई क्वेश्चन अगर डिरेक्ली या कभी इंडिरेक्ली भी क्वेश्चन आपसे हटके किया जता है इंटर्व्यू में तो वह भी आपको काम में देगा हैल्फ देगा और यह है टॉपिक एव पड़ा रहे हैं लेकिन अभी तब मुझने आपको में वह दगाया विदेंस के रेमिशन नहीं बताई वह देश्ची परवाशन नहीं बताई है विंडेंस क्या हुता है साख्ष किसी के तो दोस्तों साख्ष ईक्चली जो डिफाइड किया गया है एक्ट में बहूं में वो वह लिए तो मैं इसे टफाइन ऐसे नहीं कर सकता हूं अपारेंग टू बेर एक टूकि इसको डिफाइन नहीं किया जैसे सैटिस्वेंटरी भी नहीं है संतोष जनक रहें जितना भी डिफाइन खिया है वह संतोष जनक नहीं और कंप्लीट भी नहीं केनिका मतलब है इनकंप्लीट है असंतुष्ट वरा है और टिफाइन भी ढंग से नहीं अगर यह कहना का जाए तो गलत भी नहीं होगा तो देखते हैं इसको फिर आप ही इसका आकलन करना कि इसकी डेफिनेशन भूती क्या है लेकिन फिर भी अगर सरल शाब्दों में देखें सरल भाषा में देखें कि एविडेंस मनद साक्ष मनद सभूत प्रूफ क्या होता है प्रूफ वह होता है जो किसी की रेलिवेंसी और इर्रेलिवेंसी को एपस्प्लेग करता है एसा त़्या ऐसा साक्ष और इसी चीज जो किसी की रेलिवेंसी को बचाएं या इन रेलिवेंसी को कोई चीज रेलिवेंट है ये नहीं है उस चीज के लिए पेश किया जाने वाला जो भी एविडेंस है वो जो भी चीज है वो एविदेंस से सरल भाशा में अब डेफिनेशन में देखते हैं तो तो यहां पर जो डेफिनेशन बताए गए अब सक्षिन 3 एविदेंस नौट डिफाइट, नौट सैटिस्टेटरी और इंकम्प्लीट भी है लेकिन उसको समझते हैं एविदेंस की डेफिनेशन को और एविदेंस और डॉक्मेंट दो तरह के अविदेंस बताए गए हैं यहां पर और आप अपने मुक्ष से भी कर सकते हैं या चुप रहकर भी कर सकते हैं उसे ओरल भी का गया है मतलब एक गुंगा रखती अगर एविदेंस कोई देता है कोट में जाकर या किसी तरह से तो उसको और लाइविदेंस ही माना जाएगा यह बहुत इंपॉर्डन पॉइंट है इसको मैं आगे आने वाले सेक्शन से बताऊंगा यहां पर इसे लियाद रखें तो और डॉक् डॉक्ति अगरेंस की कहते हैं लिविन मतलब जिसमें जीवन की कुछ पूर होते हैं जीवन तो होता है तब ही तो का जाता है कि जो जो गुंगा वेक्ती है वो भी अगर कोई देरा है जो कह रहा है इशारों से समझा रहा है लिखकर बता रहा है तो उसे और लेजेंस माना जाएगा वो लिविंग है इसलिए और डॉक्यमेंटरी एविनेंस दब डैट यह नहीं किसी काम का नहीं है डैट से मजब जो चीज वो लिख गई है अब उसे कोई बोल नहीं सकता है कि वल वो दिखाई जा सकती है दर्शाई जा सकती है बस इसलिए उसे बोला जाता है पहले डाकुमें ध्री आम है और स्डेटमेंक्ट मेंट्स वीच द ऑपूट करता है मांग करता है यह अलाव कर डिता है ओन्मती द है to be made before it, court के सामने वो पेश किये जाने, court ने कह दिया कि इन statements जो भी हैं, इनको permit कर देता है कि इन statements को आप दीजिए, या वो मांग करता है कि ऐसे statements के सामने इस तरही चीज़े दी जाएं, जो भी मांग करता है किसी भी तरह से, by witness, किसके द्वारा important बात है, by witness, under inquiry, inquiry जब कर रहे हैं, यहाँ पर आप बहुत ध्यान रखें कि under inquiry, जब court inquiry कर रहा है, इसको आप उपर भी लिख सेते हैं, under inquiry, all statements which the court permits, इंक्वारी करते समय को जितने भी statements ने इनको पर्मिट करता है, या मांग करता है, by witness, in relation to matter of fact, किसके relation में, किसके सम्बंद में, matter of fact, तथ के सम्बंद में, जो तथ है, जो बात है, जो चीज है, कोई भी हो सकती है, visible हो सकती है, invisible हो सकती है, किसी ने कुछ देखा, किसी ने कुछ कहा, कोई चीज है, मेरे पास marker है, mobile है, मेरे पास बंगला है, गाड़ी है, कार है, किस color की है, कुछ भी में मार्केट जाता हूं, आप मार्केट गए, कोई मार्केट गया, किसी ने कुछ खरीदा, किसी ने कुछ बेचा, whatever, everything, relation to matter of fact, अब कोर्ट को लगता है कि इस fact से जुड़ा हुआ कोई ऐसा तथ्थ है, इस वाली ऐसा कोई statement है, जो witness से लिया जाना चाहिए, तो वो मान कर सकता है, या permit कर सकता है, आदेज दे सकता है, कि हाँ इसे court में जो वकील है, वो permit करते हैं, और वो कहते हैं कि वजूर ये जरूरी है, तो वो permit कर सकता है court को, तो ऐसे statements, जो मान कर रहे है, पर्मिट कर रहा है, fact को बता करने के लिए, inquiry के दोरा, inquiry करते सुने, oral evidence कहे जाते हैं, यह आपको याद रखना है, अच्छी तरह से, अब आते हैं हम documentary evidence, इसमें आपको बता रहू, 17-10-2000 में इसमें अमेंडमेंट हुआता, तो कई questions ऐसे भी हुए हैं, जिसमें पूझ ली गई है, आपको यहाद रखना है, 7-10-2000, यह डेट ऐसी आ जाती है, October की डेट है, 17th of October, documentary evidence, इसे dead evidence मिने बताया है, जैसे, all documents, सारे documents, दस्तावेच सारे, plus, नहीं plus का निशान लगा दिया है, including, जैसे कहते, including, including electronic records, जो amendment किया था, वो electronic records जो ले गई थे, इसमें, जब जिसमें Google आया, और technology आई, mobiles का आया जमाना, बहुत तेजी से computer का जमाना आया, तो यह amendment किया गया, और documents, सारे दस्तावेच और electronic records, electronic records में जोड़े गए हैं, produced for the inspection of the court, court, court के inspection के लिए दिये जाती है, court के inspection है, उसकी जाच करने के लिए, उसको देखने के लिए, बालखी से समझने के लिए, कि जो documents आया है, कौन सा है, कैसा है, जब तब court नहीं देखेगा, तो वो गलत होगा, या मान नहीं होगा, चाहिए को electronic record हो, या documents हो, तो इसमें documentary evidence में कौन सी जी जाती है, यह आपका all documents और electronic records, जिनको courts में produce करना है, inspection के लिए, तो यह आपका documentary evidence हो गया, और यह evidence मैंने आपको समझा दिया, सरल भाशा में, अब यहां पर आता है, इंडियल law, इंडियल law में जो कहां गया है evidence को, कौन कहां गया है documentary evidence, जो भी evidence पेश किया जाता है, हमाले भारत देश में उसे documentary evidence बोला जाता है, लेकिन इसके इतर इसके विपरी English law में called real evidence, इसको real evidence बोला जाता है, यह थोड़ा देफरेंस हैं यहां पर, आगे आते हैं, documentary evidence, documentary evidence is greater than oral evidence, यहां पर documentary evidence को, जादा स्रेश्ट माना गया है, किसकी तुल्ला में, oral evidence की तुल्ला में, ऐसा क्यों है, क्योंकि documents जो है अपने आप में उखता सबूत होते हैं, मजबूत सबूत होते हैं, कि जो चीज जिसने कही, उसकी report, science की report, lab की report, जो map बना है, किसी engineer का, या किसी ने कुछ कहा, या किसी ने कुछ लिख दिया अपने business में, documents मना दिये, कुछ भी कर दिया, business में जो भी आँकड़े आए, जो भी उसका telly वगेरा से, जो भी उसका business related, जो भी data सारा का सारा documentary है, documentation record है, इसको ज्यादा मजबूत मना जाता है, पुखता मना करता है, इसलिए से स्वेष्ट कर जादा है ये, ओरल की तुलना में, because क्यों, ऐसा क्यों होता है, मैंने कुछ पॉइंट बता भी दिये है, documentary evidence is more stable, जादा stable है, बलब लंबे समय तक ये टिका रहता है, डटा रहता है, जमा रहता है, presentation is easier, इसका जो presentation है, इसको प्रेजेंट क करना जदा आसान होता है, ओरल की तुलना में, more life cycle, इसका life cycle भी ज़्यादा होता है, मतलब अगरा इसको समाल के रखा जाए, documentation को, तो काफी लंबे समय तक ये चलते रहते हैं, oral evidence can be excluded by documentary evidence, oral evidence को exclude किया जासकता है, उसका अपको version किया जासकता है, उसको खटाया जासकता है, by documentary, तस्ता बेंजी जो साक्ष है, उसके द्वारा, तो यहां पर importance किसको दी गई है, documentary evidence को, मैंने यहांगा difference करके भी बता दिया है, और define करके भी बता दिया है, लेकिन फिर भी यह definition इतनी complete नहीं है, क्यों complete नहीं है, इसमें कुछ बहुत सारे part है, कि oral evidence कौन कौन से होते हैं, यह नहीं बताया गया है, इसमें कौन कौन सी चीज़े oral होती है, oral evidence, बस इसमें permits करता है, requires करता है, बस यहां पार इसकी प्रिकरि बता दिया है, लेकिन यह नहीं बताया गया है, लेकिन यह definition पूरी complete नहीं मने जाती है, यहां पर कुछ पार्ट के complete से दिखते हैं, यहां पर बहुत चीज़ें छुटी हुई है, इसलिए से complete नहीं माना जासकता है, तो यह वीडियो थी हमारी evidence के ऊपर, दोस्तों यह आप भी समय कमेंट करें और बताएं, और आगे जो वीडियो आप जिस तरह की evidence act में चाहते हैं, मुझे बताएं, मैं आपके एक्जाम के लिए बहुत ताकत से लगा हुआ हूँ, बहुत पावर के साथ लगा हुआ हूँ, जिससे आप जल्दी से जल्दी एक्जाम को निका करता हुआ था कि जो definition की हुई है, interpretation clause में evidence की, वो incomplete है, satisfactory नहीं है, और जो define की गई है, वो सही तरह से define नहीं की गई है, तो इसमें कही ना कहीं default है, तो इसमें क्यों default है, क्यों satisfactory नहीं है, क्यों इसकी definition पूरी नहीं है, इस चीज़ को जानने के लिए, आज मैंने ये वीडिय क्यार की है, और इसको समझते हैं, थोड़ा सा देखते हैं, तो question ये आता है, why definition of evidence is incomplete and defective, जो definition है, evidence की, वो incomplete है, और defective है, क्यों है, ये अगर question आता है, छोटा सा, कहीं नहीं चोटे बाट में तो आप इसमें लिख सकते हैं, it excludes, exclude करती है, इसमें निकाल दिया, इसमें हटा दिया है, अब वर्जन कर दिया है, the statement of the parties, ये parties के statement को नहीं बचाती है, दिखाती नहीं है, include नहीं करती है, इसमें मिलाती नहीं है, और धूतरा point कहता है, it excludes the admissions of the parties, parties के जो admissions हैं, जो उनकी संस्वीक्रतियां है, वो भी इसमें include नहीं करती है, ये definition, इसलिए ये definition incomplete होती है, और defective भी है, तीसरा point आता है, it excludes, अपुवर्जन करती है, the conduct, इसके आचरन का, और demonion, और भाव भंगिमां का, जो उसका posture है, उसकी जो भाव भंगिमां है, means, विवाहार, जो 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 सब आचरन करता है, अब the parties before the court, तो court के समने, ये conduct और demonion, दोनों को exclude करती है, आपुवर्जन करती है, इसका, इसलिए ये incomplete भी है, defective भी है, और satisfactory भी नहीं है, it excludes the circumstances, उन circumstances को ये exclude करती है, coming under the direct cognizance of the court, जो court के direct cognizance में, means, प्रतक श्रूप से संग्यान में आने वाले जो भी परिस्तितियां है, उनको ये exclude करती है, include नहीं करती है, जोडती नहीं है, बल्कि उनका अपुवर्जन करती है, इसलिए ये definition हम कह सकते हैं, incomplete भी है, असंतुष्ट भी जली भी है, defective भी है, okay, it excludes the facts which the court can take judicial notice, court जिनका judicial notice लेगा, उन facts के बारे में इस definition में नहीं बताया गया है, उन facts के बारे में, section में अलग बताया गया है, लेकिन definition नहीं बताती है, it excludes the facts which the court shall, या may, presume, court जिनकों करते हैं, शेल presume करेगी, जिनको अबधारना करेगी, करेगी, और जिनकी अब धारना को कर सकेगी, जियू कर सकेगी, उनको भी काईना भी definition में बताया ही नहीं गया है, exclude कर दिया गया है, तो आपके इस six point में निकाले हैं, जिसमें ये जो section मनता है, कि ये definition, इसकी defective है, incomplete है, satisfactory नहीं है, तो यहाँ पार्टी को भी नहीं बताती है, पार्टी को एंट, exclude the circumstances, उन circumstances को, जिनमें court directed cognizance लेता है, means protection से जो संभ्यान लेता है, और ये उन facts को भी नहीं बताती है, जिसमें court presume करता है, शेल presume करता है, बे प्रस्यूम करता है, और जिसमें judicial notice लेता है, तो यहाँ से इन कारणों से यह definition incomplete हो जाती है, defective हो जाती है, और satisfactory नहीं रहती है, तो यह हमारा छोटा सा question का जिसका मैंने आपको answer बताया, बहुत important भी है समझने के लिए, आगे इसमें छोटा सा point मैंने और जोड़ा हुआ है, यह question से अलग है, लेकिन यह evidence के ऊपर है, जो cases से related है, evidence से related जो भी cases है, important cases, leading cases, वो मैं आपको बता देता हूँ, वो बहुत ज़्यादा जरूरी है, मेंस के परपस से, आप question लिख रहे है, मेंस में, तो कैसे कैसे रूप को लिखेंगे, जरूर लिखना है आपको उनको, evidence related cases, एला है, अब्दुर्रजाग वर्सिस state, अब्दुर्रजाग वर्सिस state, इसमें बताया गया है, जो खोज करने वाले जो डॉक्स होते हैं, उनको scientific evidence बताया गया है, तो बैग्यानिक साक्षे हैं, जो भी खोज करते हैं पर इसके साथ, या मिलिट्री के साथ, या किसी और तरह से ही, तो उनको अब्दुर्रजाग की case में, scientific evidence बताया गया है, नेक्स्ट के साता है, रमा देवी वर्सिस वीवी ग्री, रमा देवी वर्सिस वीवी ग्री, आप इसे देख लें, समझने इसका फूटो ले ले, जिससे आपको याद रहे, रमा देवी वर्सिस वीवी ग्री, टेप रिकॉर्ड ऑफ टॉक्स बातचीत का जो टेप रिकॉर्ड हुआ है वो डॉकुमेंटरी एविडेंस है बातचीत में जो भी हमने टेप बगेरा किया है वो डॉकुमेंटरी एविडेंस में आता है पुष्पा देवी एम जतिया वर्सेंस स्टेट आफ महराश्ट्रा इसमें कालिया है evidence obtained through undesirable means साक्ष जो गलत तरीके से प्राप्त किया जाता है जो साधन उचित साधन नहीं है अनुचित साधनों द्वारा कोई साधन प्राप्त किया जाता है can also be taken into consideration उसको भी संग्यान में ध्यान में रखा जा सकता है और is a relevant also वो relevant भी है सुसंदत भी है तो जो evidence undesirable तरीके से जिसमें कह सकते हैं अनुचित तरीके से लिए जाता है तो वो relevant भी है और consider करने योग भी है consider भी किरता है और त्वारा तो यहां पर मैंने तीन केस बताए हैं तीनों केस अगर आप डालते हैं तो आपके लिए बहुत बहुत important होगा और यहां पर चलते चलते में आपको बता देता हूं जो पंच नामा किया जाता है प्लिस द्व किसी विकती का तो कही ना कहीं उसको हम एक relevant fact माना जाता है तो उसको एक evidence माना गया है यह जबताने का नियों कोशिशिटी है कि अगर कभी बंजनाना के बारे में कोई में कोई कोश्याता की सब्सक्राइब तो आगने तक आंसरistas यहां पर नाटने सब्सक्राइबर दरूंभीक होगा dosk तक आए यहां पर हमारे वीडियो कम्लीट होती है मिलते है में भी एक वीडिवो में और इसी वच्छ के साथ इस ही दाखिक के साथ और प्लीज हमें कमेंट करके बताएं, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, तो कमेंट करके बताएं, और जैसा आप वीडियो चाहते हैं, जिस तरह का जाते हैं, प्लीज इसके बारे में मुझे बताएं, जिससे मैं आपको और ज़्यादा पढ़ा सकूँ, और ज़्य परक्कर में आने वाला है वीडियो को आप बिल्कुल भी मिश्मρα करें और समझने का प्रेवस करें करें लौप छॉर्टल JUST kidding लेकर आया हूं और डायामिक आप देख रहे हैं किस तरह के काइं है इसमें में तूक्त भागों में डिवाइड किया है उन्य को इसे होते हैं उन को बदाया है और कॉन को से होते हैं जो यहाँ जी वह की मारत के साथ कुछा बाहर काफी अच्छा निकालने के कोशिश किये तो मुझे लगता है कि यह आपको पसंद आए और यह मैं आप सक्या सकता हूं शौर कि यह आपके बहुत काम में आएगा इस फिदर को इस इमेज को आप दिमाग में एक दों बजा के रख लेना तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों सबस कुमेंट्स होता है कि जो समग्सम डॉब के बारे में सुना है जो खोजी कुत्ते होते हैं जिसे हम कहते हैं ट्रेकर डॉक्स अगर वह कोई चीज ढूनकर लाते हैं तो साइन्टिफिक एविडेंस माना जाता है वह बात हुए एविडेंस की लेकिन वह कोई भी चीज़ खो रूप में माला जाता है इसी तरह से मालोग पंचनामा है वह भी एक अविडेंस एसी तरह से मालोगूई टेप रिकॉरडर है उसमें टेप कोई बात थे कन्वस्यूं कि सी दो वहत्तियों का या तो किसी ऐसे जिनका आपस में बातलाब हुआ है और वह रिकॉर्ड हो जाती तो वो भी एक evidence है लेकिन हम यहाँ evidence की बात नहीं कर रहे हैं हम बात कर रहे हैं document की documents के kinds कौनकों से होते हैं बहुत ही easy साल तरी किसी आप समझेए से new documents और ancient documents पुराना कोई documents होगा और कोई नया document होगा तो उस document को हम बोलेंगे new documents और जो पुराना है उसे बोलेंगे ancient documents जो काफी चीजें दस्तावेज हैं बहुत लोगों ने कई लोगों की कहीं बातें या पुराणिक चीजें या मदब उस समय भारत के डिवीजन के समय में या भारत के आजादी के समय में जो चीजें बनी या उससे पहले इस राम मंदर का मामला आया तो राम मंदर का नक्षा देखा गया ancient documents तो ऐसी documents जो पुरा तरफिक काल से चले आ में हड़पा के समय से मोहन जुदारों के समय से काली बंगा में मिले लुद्र में मिले इस तरह से ancient जो माने गए है documents उनको हुनने एक category में रखा है प्राचीन documents की रखा है और नियो जो नवीन आज की खोजों के आज के पन्याज आज के लेगों के आज की नई जडिनेशन के आज नया बना आए उस चीज के बारे में जो आता है उन निउ डॉकुमेंट से हैं बीजानते जो सब्सक्राइब होगा जाता है यह आप लेकिन ऍधूर सब्सक्राइब सब्सक्राइब होगी कि पर अदेश्टिट में कोई भी सराइब नहीं होता है कर दिए में आता है इसको 63 में बताए गया है जिसकी मैंने वीडियो आगे मैं देने वाला हूं जल्दी 62 और 63 बहुत ही इंपॉर्टन है तो यह भी पाइंड है पॉब्लिक और प्राइवेट डॉकुमेंट यह यह 74 section 75 में दिया हुआ है प्राइमेंट औरक्यूक्स कुन से होते है और नक्स जाबता है डॉक्मेंट टॉस एट एप ну etwa सांगां इसे इदान जो हैं आप आपतले क्निशे की कि हैं किसी चीज़ की साफ शीकानायो दिखाई आहिके फिर यह स्मान नहीं पड़ता है लेटेंट डिफेक्ट जो प्रकट नहीं हो पारा है प्रकट इसमें उल्जां हुआ है उसे बढ़ा हुआ है तो उसे बोलेंगे लेटेंट अंबीवर्स ऐसी डॉकुमेंट भी तो उनको भी हम डॉकुमेंट की काई में रख सकते हैं और नेगोशिएवल इंस्ट्रूमेंट यह एक्ट का जो सच्छन 138 और इसके आगे जो भी आते हैं सेक्ष्ण 138 139 141 142 43 इस तरह से चलते हैं तो जो भी घस्तावेज है बो भी तरह से डॉकुमेंट की शकल में होता है तो यहां पर जो यह सिक्स टाइप की जो डॉकुमेंट बताये वेए काई से इनको आप पहुत अच्छे सी आदी से क्लिक कर सकते हैं फोटो को देख सकते हैं सबसकते हैं सबसे हैं की परदेशा है यहां पर जो छेराध देखी वहां का का डारेक्ट डार्वीजनस है आपने कुई गजी अपने इंद्रियों दattend देखी हर सनी भी आपका डारेक्ट मेंस हिसे हो और आधिनस भी कह सकते हैं 15 सीज़ सेइंसिस के गराओं इंद्रियों द्वारा गराओं परसी होते हैं वह भी ऑगदäनस्य आपके इंदरियों द्वारा नहीं किसी और तरीके से उन चीजों का पता चलता है किसी और के जरीए या किसी और धंसे कोई कि इलक्ट्रोनिक फॉरम से किसी भी चीज से तो वह और लेके में पिरड़ेंस के रूप में आता है और सिक्षार और को यह वस्तुय पदार्थ वश्तार वह कोंद्रेशन धेर पर आपना किरेंए रूप में और उसकी कोई बी कंदीशन किसी भी अवस्था में पड़ी हूई है उपस्तित है प्रेजेंट है तो भी क्या है डारेक्ट और और अविदेंस है जिसे पेश किया जाता है और सिस्केंज आप एनी मैटीरियल थेंग किसी मैटीरियल तिंग का existence कोई स्थिक के वारे में कोई भी मैंट्टी इन आपस्थिती के बारे में और उस taste के बारे में कोई भी मैंट्र्यतिन दिन तो यहां पर अपने ऻिए हैं तो यह में लेगा मिलेगी आपको हुए अगर आप उसको डाइडराफ मनाके इस तरह से लिखते हैं तो आपके नंबर ज़्यादा मिलेंगे और अगर आप सीधा लिखते हैं तो उसमें नंबर किना भी अट्रेक्शन कम होगा कहने का मतलब यह है कि जब और आपको चेक कर रहा है तो उसकी निखाओं में उसके मांसे रूप से अट्रेक्शन पहिदा होना चाहिए कि इसने औरों से डिफरेंट लिखा है जो सब करें अगर आप वो करते हो तो आपको चीज नहीं मिलेगी जो सब को मिलती है बलकि आप वो करें जो सब नहीं करते हैं आपको वो चीज वो मिलेगी जो किसी को नहीं मिलती है बा इंडमिय अफ्रटिक्ष इस्टेट्मीं अब्सेक्ष्ट थार्टीटू में दिए इस्टेट्मेंट्ट्स इसमें डाइंड इुक्लिएशन भी आता है कोई ऐसी चला गया मिल नहीं सकता है या उसका मिलना इतने विलंब के साथ है जिसमें को युक्ति नहीं समझता है तो ऐसे स्टेटमेंट्स भी इंडरेक्ट एविडेंस में आते हैं रेज़ जेस्टे इसमें होता है अडर सेक्शन 6 ऐसे सम्वेवार के बारे बताया गया है जो किसी काल को करने से उस काल के करने से जुड़ जाते हैं जैसे एक एक एक्जामपल इसमें आपके बेरेक्ट में दिया गी हुआ है और फिर्टी मेले में जाता है और दूसरा आदम से मिलता है बताता है कि एसे ऐसे मेरे पास ये चीज़े मेरे पास हैं तो उसने जो जो चीज़े उसने देखी समझी और उसे जो बताया गया एक ही संदरावार का भाव हो गई जिसे हम रेक्स चेस्ते करते हैं अजर्ड इप पर अद्ने सच्छन 45 एक्सपर्ट की ओपीनियन कोई पर जाए जाए या और चीज़ का एक्सपर्ट है कोई प्रस दाएं राइटिंगा एक्सपर्ट है कुछ भी ऐस सबस्क्राइब इस पने पब्लिक दियंगे ओसक्ता है इस इस पब्लिक दोकुमेंट इसे से इसलिद जो पब्लिक दॉक्मेंट में में हैं दो दोटेल्स में इंप लिए नियां कि टी जाती नहीं आ सकते हैं नहीं दिये जा सकते हैं यह उनका लाना मुश्किल होता है कि अधिमिशन्स कंफेशन अंडर सेक्शन 21 22 27 30 27 से लेके 30 तक नहीं और यह नहीं करता है इंडरेक्शन की कैटेगरी में रखा गया है और लास रहता है अधियन्स गिविन दिफोर जुदीशियल एैसे जो जो दूलीशिल परसीडिंग के समय में या हो रही है और की कारवाई में या उसके नेक्स-करवाई में जो आगे होने को है और किसी ऱक्तिकों लाना ए ड़ी होने सकता है या इत्ना विलम्ट हो सकता बताई है। यह से बनाने ही कोशिच की यह जिसके आपको समझ में आ सके और बहुत जरूर दें जिससे हमें मालम पड़े आपको वीडियो कैसी लग रही है और हम इसमें क्या improvement करें कैसी कैसी चीजों को और रखें सारी चीज़ें हमें बताएं और प्लीज बैल आइक्टम को दबराना भूलें क्योंकि अगर अच्छा लगता है हम इसमें और भी बैठीन और भी अच्छे से करने का प्रयास करेंगे मैं आपको जो कहा था कि मैं जो पढ़ाने के लिए आया हूँ करता हूं जो भी मैं टाइम निकालता हूं करता हूं आप लोगों के लिए करता हूं जिससे आपको इसका फायदा मिल सके हुआ कि यह सेक्शन 6 कि बताता है एक ही संव्यवार के भाग अगर कोई गटना गटती है तो उस गटना से जुड़े हुए और उससे पैरलल जो भी और घटना होती है या कोई कार में होता है या जो कोई विक्ति उस घटना से जुड़ा हुआ कुछ कहता है या उसने कुछ किया है या उसने कुछ देखा है तो यह सारी चीज़ें जो जो इंटरकनेक्ट होती है तो कमई ने दिओं डेलमेंट होती है और उसी सब्वेबार के उसी ट्रांजिक्षेन के एक पार्थ हो जाती है तो यहां पर दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है यह सक्षन प्रोलेंस के लिए भी और मेंस के लिए भी और इससे इंटर्वी को कुशन भी बन ही जाता है कई न कई लेकिन वो डारेक्टी कुशन नहीं आएगा इंटर्वी में कुछ अलगतर ऐसे पूछा जाएगा तो चल होता है को सजेस्ट सुझाब देना सुञए साथ देना कुछ बताना को यह कह सकते हैं इसलों रएगा कई चीजा कुश कहते हैं बताती है कर देतीर जीर कोई कर कि किया किसी ने कुछ किया तो यहां पर सथे दिखते हैं एकी संभवार की भाग रैस जैस्टें सेक्शन सिक्स तू सजेस्ट इंडियन एविदेंस एक्ट इसमें मैं आपको सब्सक्राइब किसे बगाना चाहूँगा भी के अगेंस्ट अब जितने की चिठ्धियां उस दौरान दी गई भी को वो उस घटना के रेलिवेंट पार्ट हो जाएंगे रेलिवेंट भाग हो जाएंगे और इस कारण वो यह की संभवार के भाग हो जाएंगे बलाई वह अपमानलेख साबित हुआ या नहीं हुआ यह बात की बात है लेकिन उनकी रेलिवेंसी होगी क्योंकि वो एक ही सेम ट्रांजेक्शन में बात कही गई है बात बताई गई है तुसरा एक्जाम्बेर हम ले लेते हैं मालो देश के अविस्ट बेराक मैं आपको जिस तरह से बताया हुआ है देश के खलाब को यह बद्रव होता है घटनाय होती है आग जनी होती है तोड़ फोड होती है और जो एक विट्टी है वो दूर दराज कहीं बैठा हुआ है लेकिन उसकी फोनिक मैसेज से या फोनिक कॉल से ऐसा हो रहा है बले ही वो पस्तित नहीं है लेकिन कही न कहीं वो दूर बैठा हुआ है चुक कॉल करता है या मैसेज दे रहा है तो वह कहीं न नहीं कनेक्टिविटी है रेलीवेंसी है ताल्मेल है तो एक ही समवेवार की भाग माने जाएंगे तो कहीं न नहीं क्या है सुसंगत हैं रेलिवेंट हैं और मैच खाते हैं मेल खाते हैं जो सारे अग्जांब्ल हम एक सरल भाशा में एक आम भाशा में लेके चलते हैं मालो मैं घर में बैठा हूँ और घर से में बादी चेकी तरफ जाता हूँगीय करगी प्यक्रींff přरनीच bizi में बैठा हुआ जाता हूँ जम्रा बैठा लुत औरії पापा वह गिर जाता है और तुरंती में भागा भागा जाता हूं और उसे उठाता हूं इधर तुरंती मेरी जो उसकी मां है वो भी आ जाती है कि क्या हुआ तो उसके गिरने से मेरा जो भागना हुआ है उसकी मां का जो आना हुआ है तो कहीं न कहीं वो घटना से connected थे एक घटना के होने से दूसरी घटना का होना या इसे हम naturally कहते हैं कि एक के घटने से दूसरी घटना automatically होती है या होने की संभावना पूरी पूरी होती है naturally होती है automatically होती है without intention होती है अकर वो गिरा कोई चीख निकल की आएगी कुछ घटना घटी तो आवाज आएगी कुछ तूटा तो गुस्सा आएगा मान लोग कुछ खाया हमने मीठा तो हमें आनंद आएगा तो यह चीश पॉस्टिव हो गई यह अपराद नहीं है लेकिन यही चीशने जब अपराद के रूप में आ जाती हैं तो कही न कहीं वो naturally होती हैं यही समयवार के बाद पार्ट ऑफ सेंग ट्रांजिक्शन कुछ भी हो सकता है इस राजजेस्टे को आप बहुत इजी तरीके से समझेए कि कोई भी घटना होती है और नैचुरली ऑटोमेटिकली स्पॉंटेनियसली तुरंत ही बिदाव डेलिवरेशन बिना किसी इंटेंशन की सोच विचार के दूसरी घटना हो जाती है उसी से कनेक्टेड लोगों की आवाज आना चिलाना बोलना या गिर जाना या धका लग जाना कुछ भी इस तरह से जो गटना है वो एक ही संव्यवार के बहाँ है जिसे उन रेस जैस्टे कहते हैं तो चलिए सेक्शन को समझते हैं टैफिनिश्य को अध्य विच और दो नौट निशू ऐसे फैक्ट जो इशू नहीं है मुद्दे नहीं है अपने आप में विवाद्द नहीं है मतलब कोई अपने आप में वो जगड़े की मैटर नहीं है ऐसे फैक्ट आज जो नौट इशू इशू नहीं है अपने आप में आप सो कनेक्टेट विच फैक्ट निशू लिकिन विवाद तक से मतलब की जहां पर घटना हुई विवाद हुआ उस विवाद से इस तरह कनेक्टेड हैं इस तरह जुड़े हुए हैं कि देट फॉर्म जो बनाते हैं निरमार करते हैं तक पार्ट ऑफ सेम ट्रांजिक्शन और वेल्वेट इशू एक समदवार का भाग बताते हैं वेल्वेट हैं कोई घटना होती है लेकिन उसकी पैललली कोई दूसरी घटना अपने आप में वह इशू नहीं है लेकिन उस घटना के जोड़ने से उस घटना के चब्रड़ होने से क्या हो जाते हैं सेम ट्रांजिक्शन हो जाता है पाड़ ऐन चमीडर कर सकता हैफिक कोड देखयेगा लेकिन वह चीजें दी जा стал अगर देखिए समय या उसी इस्थान पर हुए हूँ यह जरूरी है इसा कोई जरूरी नहीं कि घटना जब हुई तो उसी घटना के समय पर बाद में भी हो सकते हैं या अन्य घटना अन्य जगह पर हो सकते हैं वहां पर फोर हुआ है लेकिन यहां पर आदी यह उससे कुछ और किया आएं तो यह डिटन प्लेस हो सकता है या उसी जगह पर हो सकते हैं तो यह नो करूंपर्टन बात बहुत इज़ी तरीके से समझना है और इसको तफ तरीके से नहीं लेना नेक्स इसमें मैंने आपको definition बता दिया है आप स्टोर्स इजी तरीके से मैंने इसको समझाने का प्रयास और किया है कि रैस जैस्टी क्या है naturally, spontaneous, naturally मैंने जो स्वत है अपने आप किसी की होने से दूसरी चीज अपने आप होती है spontaneous, तुरंट इसमें कोई वेट महीं करना है तुरंट, spontaneous, without deliberation, बिना आशे के इसमें सोच बिचाल की जरुवत नहीं है तो naturally हो, spontaneous हो और बिना आशे के हो connection between fact under question और fact and issue उस fact के और fact and issue के बीच में connection हो जो भी fact है या और fact and issue है, मामला है, मुनता है, जिस पर घटना हुई है उससे और दूतरे effect के बीच में connection हो, बहुत तेजी से हो, जर्दी हो, naturally हो और बिना सोच बिचाल की हो तो वो एक ही संवेवाल के भाद माने जाते ही, यह quote नहीं कहा है और यह definition बेरक्ट की है तो इससे आपको सब प्रियर हो जाता है, rest justice इसमें कुछ points है, rest justice को समझने के लिए, rest justice is an exception to the rule against hearsay evidence जो hearsay evidence है आपका अनुश्यक्त साक्ष, सुना सुनाया साक्ष, सुना सुनाया साक्ष तो rest justice का exception है, अफवाद है, कि जो जीद आपने सुन ली है, तो rest justice के against जाता है, वो rest justice बताता है कि संपैमार के भाद, एक ही जूसरी से जोड़ने के लिए, correct करने के लिए, लेकिन here say evidence कि मैंने सुना हुआ था, तो कहिना था है, ये correct नहीं होते हैं, ये इसके against जाते हैं, तो इसका ये अपवाद है, इसमें ये here say evidence, ये लागू नहीं होता है, rest justice में here say evidence अलग हो जाता है, interval does not constitute rest justice, कोई घटना अगर होती है, और उसमें spontaneous तुरंत नहीं होता है, उसमें interval हो जाता है, कुछ समय हो जाता है, सूर्च और विचावने का time मिल जाता है, तो वहाँ rest justice घटित नहीं होता है, एक ही समयवार का भाग नहीं माना जाएगा, that will not be the part of same transaction, अगेस में प्रोफेसर हुए एक प्रोफेसर स्टोर्म जो rest justice की अगेस बोलते हैं, rest justice is confusing word, यह confuse करता है, कौन सा part of same transaction है या कौन सा नहीं है, तो उनके according क्या ही confusing word है, प्रोफेसर विगमोर, प्रोफेसर विगमोर इसके बाले में बताते हैं, rest justice is harmful and useless, यह प्रोफेसर विगमोर को खींचा जा रहा है, यह सर्बरवार के हैं, जबकि और चीज़ों से section से वह सारे चीज़ें क्लियर हो जाते हैं, लेकिन हमने बिकार में इसको डाला हुआ है, तो प्रोफेसर विगमोर इसे harmful और useless बताते हैं, लेकिन इन सब के विप्रीत कि प्रोफेसर टेलर हुए हैं, उन्होंने इसकी definition अपने शब्दों में कैसे दिया है, राइस जास्टे इस अफेक्ट, यह एक फेक्ट है, transaction event, एक फेक्ट बताया है हुआनोंने, एक transaction होताया है, सब्वभाग और एक घटना, एक event बताया है, in connectivity with main transaction, जो main transaction है, main जो घटना हुई है, उसके connection में एक ऐसे घटना है, और एक ऐसा यह सब्वभाग है, और एक ऐसा यह fact है, तब ते हैं, तीन चीज़े में बताई है, कि यह fact transaction event, दूसरी जो main घटना हुई है, उससे कईनर में connectivity बनाता है, इनके अनुसार और रेस जेस्ट है, प्रफेसर टेलर कहते हैं, तो इस definition को मैंने हींचे लिखा हुआ है, लेकिन जब आप मेंस का question लिखें, तो आप इस definition को सबसे उपर लिखेंगे, तो आपको मार्स जदा मिलाइंगे, लेकिन अगर ये मिस प्रफेसर स्टोर की और विखेंगे की जो definition है, आपको इसे conclusion में last में लिखना है, क्योंकि ये कई न कई इसके परणाम को निर्णा को बताते हैं, कि हम रेस जेस्टे पर किस परणाम में पोच्छते हैं, तो यहां बर मैंने आपको रेस्जेस्टे को समझाने का कुशिश किये, और किसम्भवार के भाव को समझाने का कुशिश किये, और मुझे लगता है, यह समझ में आ गया है, अब आप ज़रूरी नहीं हैं, कि जो बेरेक्ट में एक्जांपल्स लिखे हुएं, आप उनी को करें, आप बहुत सारे एक्जांपल्स खुद से भी बना सकती हैं, और जिस दिन आपको खुद से बनान एक्जांपल आ जाएगा, तो आपको एक्जाम में कोई रोग नहीं सकता है यह जीत आपकी होगी और आप इसे जीत के रहेंगे एविडेंस एक्ट का जो मैंने आपको सेक्शन कराया हुआ है सेक्शन सिक्स रैस जेस्टे जिसमें एक ही संव्यवार के भाद पार्ड दे सेम कांजिक्शन के बारे में मैंने कापी डिटेल में बताया हुआ है आप उस वीडियो को पहले जाकर देखें तो आपको यह वीडियो बहुत अच्छी से समझ में आएगी और दोनों को अगर कॉंबो कर देते हैं तो आपका में में लिखना बहुत आसान हो जाएगा क्वेशन को दुस्तों और प्रिलिंस के लिए तो समझ दीजिए आप कोई लोग लीडिंग केस हैं जब यह दो लिटेस्ट केस्ट जाले जाले इसके लाब आप केस डालने की जरूद नहीं है क्योंकि वहाँ पर एंप टाइम नहीं होता है कि आप क्या क्या लखें और थोडें अगर आप पहुत सारे के सोघ्क लोगा वह बिंगा इंप्रेशन अच केसिस और लेटेस्ट जो अपडेटेड है 2020 का है इतना तो आपको चलेगा 2018 का भी अभी इतना माने नहीं होगा लेकिन जो लेटेस्ट केसे जा रहे है जो आप अच्छा रहेगा और 20 के बाद जो भी आगे अगे वाला हो इसको देखिया तो चलिए मैं आपको पहले वीडियो बता चुका हो इंशॉट आवाट प्सक्लेट और अच्छेस्ट इस ते पाइड पार ऑप सेंट्राजिक्शन मतलब कोई घतना अगर होती है और श्च आपना से रेलेक्टिड कोई और चीज जुड़ी हुई है मालों विक्ती ने जो देखा या विक्ती ने जो कहा या उसके तुरंत बात मैंने वर्ड क्या बोला उसके तुरंत बात कोई आत्मी अपना ऐसा काम करता है जिससे वो नहीं करना चाहिए तो इससे यह मालूम पढ यह जुड़ा हुआ है और के तुरत बाद वह जड़ेशन पर रहा करता था और भाग जाता है तो यह एक नैचुरली कोई घटना होनी ही चाहिए जो उस अपराद से जुड़ी हो यह पॉंटेनियस तुरंत मतब इसमें सोच विचार का टाइब नहीं हो विदाव इंटेंशन इसमें अपनी इंटेंशन नहीं हो कि मैं अब यह करूंगा लो और डूमेंटिकली नैचुरली सब्सक्राइब तो वह एक ही संब्रवार का भाग माना जाएगा इस इस प्रेस्टे जो मैंने डिटेल में पहले वीडियो में बदा चुका है आप उसको जाके पहले देखिए तो चलिए इसी पर केस रोज हैं कि कौन सी गटना है रही कौन सी नहीं रही उसको समझते हैं आ उस मामले से तह तक जाने के लिए उस मामले को पकड़ करने के लिए कोई दूसरी चीज को बताता है को बदाता है दूसरे विक्ति के एक्सक्राइशन को बताता है तो वो सजेस्ट करता है उस चीज को तो यहां पर रेस जेस्ट हैं इंपॉर्टन केसिस आर्म वर्सिस आर्म मलगानी वर्सिस स्टेवार्ट सेट आफ महाराश्टर बहुत ज़दा इंपॉर्टन यह लीडिंग केस है और यह 1973 ने आया इसमें क तिन और इंटेंफर्धर आ औरली स्टेप रिकॉर्ड ऑटेंटेंबरीनियूस पंटेप रिकॉर्ड है विस उस समय प्राद हुआ ं ऑर है और लोगों के बीच्वी जो संकालिन बाते मुँन करे इस मतलब आपका संकालिन और समय तो Contemporaneous रिकॉर्ड जो किया गया टेप रिकॉर्ड हुआ जो आपस में बाते हुई कि उसको टेप रिकॉर्ड किया गया उसको एक ही संभवान का भाग माना गया इसको सुसंगत तत्य माना गया क्योंकि जिस समय मढड़ हुआ हत्या हुई या कोई गटना गटी और समय उनके लोगों की बात्चीत जो थी हुई थी किस आवेग में किस जोश में या किस गाली और रोज में स्टेट आफ महाराष्ट नेक्स किस है आर वर्स पोस्टर यह भी बहुत ज़दा इंपॉर्टेंट है और लीडिंग केस यह भी है आर वर्स पोस्टर बताता है एक्सलेशन आफ इंजर्ड परसन जो चुसे चोट लगी थी इंजर्ड था उसका जो एक्सलेशन तो उसमें बताया और देटीश और एक्सीडेट व्यूंट तेजी से वीगल जा रहा था तो उस वीकल का जो घटना घटी उस घटना के बाद उसको जो चोटें आएं उसके बार उसने जो एक्सीडेंट के नेचर को बताया उसको पार्ट ऑफ सेंट ट्रांजिक्शन बोला गया यह ए मना गया इस केस में के चोट लगी और उस चोट के कारण जिस वैक्ती तुरंक इस पॉंटेनिया नेच्रली जो कहा तो इसका मतलब को कही नहीं सच कहा तो यह एक ही समयवार का भाग मने जाएगा तो यह हुआ सब्सक्राइब नेक्स के सब्सक्राइब यहीं इंपॉर्टन है लीडिंग के से रड़न वर्सेश कुई में फोन कॉल वाइफ दूरी अर्मर्डर उसकी मर्डर के समय ऐसा हुआ था हस्वेंड ने उसको मारा जिस कमरे में उन दोनों में हाता को आई हुई लड़ाई हुई औ और हस्वेंड ने उसको मारा और उसमें दो ब लाब अच्प्तन में इसमें कॉल किया और जब कॉल किया तो जो फोन ऑपरेटर ठीजि़ कॉल उठाया और ऑसको ब tienes test a call कि ऊडित इसे स्कोक्रा रहा गया जो भी बात कहीं गई उस लेडी द्वारा और फोन रिकॉर्ड की वहां पर जो फोन हुआ वह वह उस एक ही संवेवार का भाग हुआ क्योंकि मर्ड़र होते ही तुरंत ही स्कॉंटेनियस नेचरली उसमें जो बाते गई पार्ड ऑव सेंगे काविक्शन इस लिए वह रेलिवेंट माना गया यह बहुत अच्छा केस है इसको आप तो ज़रूर लिखना है नेसे अटिकार आर वर्सेश वैडिंग फील्ड यह भी बहुत बढ़ा और बहस का लेडिक है और कंफ्यूजिंग भी है थोड़ा सा आर वर्सेस वैडिंग फील्ड वैडिंग इसमें लड़की ती जिसको वैडिंग फिल्ड एक विक्ति था जिसने एक लड़की को गले से काट दिया था उसका गला और वो कमरे से तुरंट महां पर बाहर आती है और वो पनी चाची से मेरे साथ क्या किया है तो यहां पर जो हाउस अफ लॉड्स के जो जेज थे जस्टिस कुक बर्म उन्होंने यह कहा कि जब वैडिंग फिल्ड को मारा गया था उसका चलाया गया था चाकू गले पर उस समय वहां पर कमरे में रही क्यों नहीं चीखी क्यों नहीं बोली कि मु भाग नहीं माना और उन्होंने इसको एडिसिबल नहीं किया और इसको नहीं कर दिया लेकिन आगे इसमें चप्चाय हुई बहस होई बात आगे आई कि अगर कोई विक्ति बाहर आपके कहता है कि मुझे इस तरह से गला काड़ दिया गया है मेरा तो कहीना कि इसको सोचने क अगरा टाइम नहीं मिल पाया है तो वह जो कुछ भी कह रही है और जो कुछ भी जिस्विक्ति के बारे हो रही है वह सही बोल रही है इन दुसेम वेशेंटर के जो डिसीजन दिया गया को कहीना कान्फूसिंग है और एक्सेप्टेबल नहीं है लेकिन बहस का मुद्धा ब इस चीज़ को यह तरह से एक्जैक्लिंग नहीं बता पारा था डिसीजन को सब्सक्राइब तो यहां पर इन आपको लिखना है अब यह और इर्लेवेंट माना जाए रही है नेक्स्ट क्वेस्टिन आता है किसा आता है बसंती वर्सेस स्टेट आफ हिमाचल प्रदेश बसं मर्डर होने के बाद जो सब्सक्राइब परसंता जिस पर संदेव हो रहा था कि इसी ने शाहिए मटर किया हो है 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 फिट डर्डेड बॉडी उसने डेड बॉडी को छिपा दिया गए और डिसीज़ी की जो मृत पेकी लाउस की बॉड़ी को छिपा दिया एंड लेफ डब बॉडी को चुपाने के बाद बूज चला गया है तुरंती उसके हत्या करने के बाद तो कहीं ना कहीं यह इस चीज़ का सुसंदर तरके बनता है और सेंट बनता है पार सिंट तो कि जो भी घटना होई उसने तुरंती की स्पॉंटेनियस की और स्पॉंटेनियस में क्या होगा हो गया उच्पर बेदेनें क्षट बना गया तो यहांपर जआणा कर देड और या थि प्रसक्राइब जो मामले में कहा गया था इसमें समर्थम किया आर वर्स इस कुर्षी में सब्सक्राइब किया गया उसे बुरे शब्द बातें गई यह सारी बाते उसने अपनी मम्मी को बता दी अपनी मज़र को बता दी कि मुझसे ऐसे ऐसे वर्ट बोले गए ममी ने यह सुना सारी बातें को इस तरह से आई निकल कर तो लेकिन जब यह मामला कोर्ट में आया कि तो यह कहा गया कि परिस्क्तियां और ऐसी थी कि जो व gliम स्में मंसे के दिया औल्या कि तरह से इतनी दूरी से रही हो कि भूस स्था यहां पर इस तरह के बताया गया मैंने आपको कृस्टी का यह आपको डालने पढ़ेंगे क्योंकि कोई इन दोनों चीज़ों को आपको बताना पड़ेगा और अच्छा बना जाएगा तो यहां पर अगर आप तो इन केसे को डालते हैं शॉट शॉट पर लिखे डालने पर इटमी यू आप नॉलेज अबाउट अस्टेक्शन तो यह हमारी वीडियो तो यह वीडियो आपको कैसी लगी है इसको अगर आपको अच्छी लगी है वीडियो तो प्लीज कमेंट और मुझे बताएं आपको किस तरह के और चैप्टर्स चाहिए कि सथरी और वीडियो चाहिए मैं आपके लिए ही हूं और आपके सारी चीजहों तो मैं करवाने का जो मैंने आपको कहते हैं पर discernation करें कि आपको दोनों ही एक्जाम के लिए से समझना है अगर इसकी डैकिनेशन को आप अच्छे से समझ जाते हैं और डैकिनेशन को आप क्लेरिफाई कर लेते हैं इन में एक्जाम तो आप निश्यत रूप से यहां पर जड़ा मार्स ले सकते हैं अगर आप उसको क्लियर नहीं कर पाते हैं तो कहीं नहीं कोई चीछ छूड़ सकती है तो यहां पर क्वेश्चन यह होता है स्टुडेंट का सड़ डैकिनेशन को या ऐसी आता है तो आगे जनके भूल जाते हैं तो उसके लिए ड्याग्राम इक फॉर्म में डैक्षिंट दिवाइच्ट किया हुआ है और मैं कोशिश करता हूं कि हर डैक्षिंट तॉ अब इख समझाऊं और जिससे आपको अगर दिमाग में को डाइग्राम बना रहता है कं म अगर आप डाइग्राम बनाके करते हैं तो आपको मैं समझता हूँ बहुत अच्छे मार्स मिलेंगे क्यों इसा क्यों क्योंकि आपने डैफिनिशन को यह बता दिया है एक्जामनर को कि आपने रटके टोटली लिखा नहीं है उस चीज़ को आपने समझा है और उसको करना पड़ता है इस अपने वर्ड को आपको अपनी चीजों को और उसे अच्छा और उसे बैतर कैसे बनाएं तो बहुत अच्छे से जनते हैं तो यहां पर आपको देख सकते हैं कि डाइग्रम में ने बनाया हुआ है तो इस सब्सक्राइब को मैंने काफी अच्छे से कोशिश किये समझाने की तो सक्षिन 11 को स्टार्ट करते हैं सक्षिन 11 दोस्तों कहता है प्ली आफ एलिवी इससे एलिवाई भी बहुत दिस गोल देते हैं तो प्ली एफ एलिवी एक लेटिन वर्ड है और जिसका मतलब होता है अन अन्य प्लेस में होना अन्य प्लेस में होना मतलब कोई विक्ति अगर प्ली ओफ एलिवी का पायदा लेना चाहता है तो उसे प्रूप करना पड़ेगा कि जिसमें घटना हुई उसमें अपराद हुआ कोई तो मैं वहां पर नहीं था मैं तो दूसरी जगह पर था उसे इस का आश का अंप्लेंस देना पड़ेगा बूर रगर चोटे पाता है तो एक्सलों का जिस तोसरी में इस प्डी इसमें आपकि वह आजि डिया हुआ है ै अगर आप अपनी इस चीज़ को प्रूफ कर देते हैं तो इस चीज़ को एड़ मेंट की जाएगा रेलमेंट होगा लेकिन इस चीज़ से पूरा case solve नहीं होता है ये relevancy है कि उस चीज़ को admissible करेगा court देखेगा कि यो विक्ती जो बता रहा है बाहर कहीं अन्यत्र जगे वो था तो वाकई वो था या केबल दिखा रहा है या कुछ और तरह से उसने उसको conspiracy करके कुछ और तरह से मेंटर को गड़ा है तो औरी तिंग विल बी बॉच्ट वाइड़ को तो यहां पर definition में यहीं बताए गया है कि आप कैसे किस तरह से चीज़ों को बता सकते हैं तो देखते हैं इन Recpop कुछ आवरे एलसेकिर फ सक्ष्ट लाइवंज अदर वाइस अन्यत्र जो अन्यत्र होना इस जागे होना हां तुछ जल्गया होना तो दैबशिता कूछ से रेलिवेंट नहीं हैं बड से वह नीचे बताया गया है मतलब यह यह ऐसे जिस तरह से रहे पोनी चाहिए वह तरह से रहेंगे अगर वह इंकंसिस्टेंट अगर वह इंकंसिस्टेंट है अगर वह असंगत है विद एनी फैक्ट इशू और अगर वह वी दे दे आर जो चीज घटना या जो बता रहा है जो मुह से बता रहा है यजो सबूत दे रहा है विक्ति तो वह इंकंसिस्टेंट है विद एनी फैक्ट इशू और रेलेवेंट पैक्ट मतलब उससे असंगत है, consist नहीं करती है और उस fact issue से और relevant fact से जो relevant fact code में पेश किया गया है कि ऐसे ऐसे घटना हुई, जो fact issue मुद्दा जो बन की आया है, विवाद तक तक जो निकल के आया है, जिस पर विवाद टिका हुआ है उस विवाद से जुड़ा हुआ नहीं, उस relevant fact से जुड़ा हुआ नहीं, असंगत है, inconsistent, असंगत है तो क्या होगा, आगे समझते हैं और अगर दूथरा एक point पर यह बता दिया है, यह one point है, यह number two है If they make the existence or non-existence, उसकी उपस्त थी या उसकी अनुपस्त थी उपस्त थी या अनुपस्त थी किसी चीज़ की of any relevant fact or irrelevant fact किसी fact and issue का और relevant fact के अस्तित्व और अनिस्तत के को मनदब को बनाता है मतलब किसी मनदब, fact and issue कोई विवाद है, कोई मुद्दा है या कोई सुसंगत तथे ऐसा पेश कर दिया गया है कि वाकर ही वो जुड़ा हुआ है मामले से और उसके अस्तित्व को बताता है कि चीज़ अस्तित्व में है मतलब कि कि हाँ ये विक्ती वहाँ पर नहीं था ये बताता है या non existence को बताता है कि ये विक्ती वहाँ पर था तो इस तरह से था या नहीं था existence और non existence को बताता है कि उस अपराद से वह विक्ती जो अपराद हुआ वहाँ पर था ही नहीं या जो अपराद हुआ वह विक्ती दूरी पर था कि वह अपराद नहीं कर सकता है तो यहां पर फैक्टम इशू को देखना है और रेलेवेंट फैक्ट को दोनों को जोड़ते हुए समझना है इसको existence को और इसके non existence को यहां पर बताया गया है तो यह मैं ज इंवन दोनों बताए पर हाईलली प्रोपील गया है और रही इंप्रोपील मतलब कि इतना जादा वो probability हो जाए, highly probable हो कि हाँ ये चीज़ है, probability जादा हो या highly improbable या इतनी probability हो कि वो चीज़ नहीं है तो highly probable, highly improbable than self, अपने आप में या in connection with others अपने आप में वो highly probable हो अपने आप में बताता हो या highly improbable हो अपने आप में या किसी अन्दिफेक्ट से मिलकर किसी जे connection में आतर वो improbable या highly probable बताता है मलब कि उसकी संभावना, अवश्यम भावी संभावना होना या उसके संभावना का ना होना हाई ही बताता है तो यहां पर एक एक इड़न समझते हैं मालोग कोई विक्ति है और वो मर्डर होता है मालोग आगरा में मर्डर हुआ और वो कहता है कि मैं जिस दिन मर्डर हुआ उस दिन मैं लखनव में था तो यहां पर जो भी सबूत दिया जाएगा उनसे ये सिद्ध होता है कि वो व्यक्ति हो सकता है कि वहां पर पस्तित नहों लेकिन यह भी हो सकता है कि वो व्यक्ति इतनी दूर हो कि तुरंट उस देट को वहां से लगनव से आगरा में वो मर्डर नहीं कर सकता है हाँ इंपॉसिबल तो नहीं है पॉसिबल तो हो सकता है लेकिन इतना दूरी के कारण इतना दूर है विक्ति कि वह इतनी जल्दी वहां पर नहीं आ सकता है कि वह आगरे में आकर अपराद कर ले उस दिन और तुरंत महां पर चला भी जाए कहने का मत्रब है जिसे होटल का वहां पर उसका रहने का वह जो डॉक्मेंडेशन दिखाया जाएगा तो देश्टर में दिखाया जाए या खुटल वाली से पुछा जाएगा कि भाई ये दो दिन तीन दिन यहां पर रुके अब दो दिन रुके या उस दिन रुके जिस दिन मडर हुआ तो उस दिन का वह सबूत मांगा जाएगा ये साहाब जो ते वह वहां पर रुके तो वह कहता है कि हाँ वह रुके तो लेकिन बहुत मुश्किल है तो यहां पर इंचीजों को वो एडमिसिबल करेगा करेगा तो यह पर उसके रेलिवेंट प्रेक्ट माने जाएंगे तो यहां पर क्या है कि उसका वहां से लगनों उसे आगरा आना वह सकता है कि यह प्रॉबबल प्रॉबबल हो यह भी हो सकता है यह कोई और केस बंदा हो उसमें प्रॉबबल हो अपने अलगला केस के बारे में कुछ चीज़ को समाझना होगा इन कनेक्शन विद अधर फैक्ट अधर फैक्ट देके जाएंगे रेजिस्टर देखा जाएगा वहां जो मैनेजर इसकी बात स यह पूछा जाएगा तो यहां पर उस प्रॉबबल एक से जोड़ते हुए कि वह इंकंसिस्टिंट है या नहीं है यहां पर फैक्ट दे आ अर मतलब वह पैक्ट तो मैं नहीं आपर समझाने की कोशिश की है कि कोई भी वेटती ही, कोई भी अपराद अगर घटित होता है तो उसकी highly probability देखी जाएगी और highly probability देखी जाएगी कि वो मुद्दे से कितना और किस हद तक जुड़ा हुआ है या नहीं जुड़ा हुआ है उसकी inconsistency देजाएगी, असंगत्ता देखी जाएगी या उसकी existence और non-existence देखी जाएगी, कि वो उपस्तित हो सकता है या उपस्तित नहीं हो सकता है तो यहाँ पर उस विक्ति को prove करने होती है, कि जो यह कहता है कि वहाँ पर मैं नहीं था या जिस अप्राद हुआ उस समय में कहीं गौर था, तो यह सारी चीजें उससे सित्ध करनी होगी अगर देखा जाए, तो word का ज़रा ध्माब और फिर कर दिया गया है, लेकिन यह easy भाशा में बहुत अच्छे से समझा जा सकता है तो आपको definition इस तरह से आपको याद करनी है और जैसे मैंने बताया है उसको आप सरल भाशा में सरल तरिके से समझने का प्रयास करेंगी तो यहाँ पर यह मैंने definition को आपको समझानी कोशिश की तो आपको यह वीडियो कैसी लगी है तो प्लीज कमेंट करके बताएं और लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें आपका प्ली अफ एली वाइब मतलब की अन्यत्र स्थिती जबादमी अपराद होने की घटना इसकल पर था ही नहीं और वो दूसरी जगह था, वो यह चीज को सिद्ध कर देता है कि वो दूसरी जगह था, तो मिश्य रूप से उसे पचाप मिलता है, उसी के कुछ इंग्रीडेंट्स हैं, असेंशल्स हैं, अब अश्रक तत्व हैं, उनके बारे में मैं बताऊंगा आपको, और कुछ केस लोग के बारे में और कुछ important points हैं उसके बारे में बता हुआ आज की वीडियो में तो समझते हैं प्ली ओफ एलिवाई के important essential जो इंगरी रेंट्स हैं उनको समझते हैं अब अश्रक जो तत्य हैं लक्षण हैं जिनसे प्ली ओफ एलिवाई होती है कि अपरात होने के समय पर व्यक्ति नहीं था और उस पर इल्जाम लगाया जाए कि वह वहीं था लेकिन वह यह सिंद्र कर देता है कि वह उसस्तान में अन्यत्र था दूसरी जगह पर था और वह इस चीज़ को सिंद्र कर देता है तो यह चीज़ रेलिवेंट होगी according to the law तो किसी जिसको समझते हैं प्लियोफ एलिवाई एक लियोफ एलिवी भी भी बोल देते से असेंशन के इंग्रीडेंस हैं वो देखते हैं section 11 अन्यत्र में इसकी हिंदी लिख दिया यहां पर there must be an alleged offense punishable by law यहां पर प्लियोफ एलिवाई तब ली जाती है जब कोई ना कोई अपराद से जुड़ा हो कतित हो means किसी अपराद के बारे में मामला चल रहा हो तभी यह प्लियोफ एलिवाई ली जाती है में सब्सक्राइब ले रहा है में अन्यत्र होने का पाइदा ले रहा है वो निश्र रूप से अक्यूजड हो यह ध्यान रगना है कोई और वैक्ति नहीं अभियवत तो होना चाहिए यहां पर अक्यूजड बहुत इंपॉर्डन बात है यह अक्यूजड होना चाहिए नेक्स चाहिए लिवी इस अप्ली ऑफ डिफेंस एक डिफेंस है बचाव है यह आपका बचने का एक तरीका है कि आप कह सकते हैं कि मैं वहां पर था ही नहीं जिस दिन अपराद हुआ अर्था कि आ है यह अग्यों और धिया जाती है बचाव लिफेंस पर्चाव है यह किसी रिजनेविल डाउट से ऊपर होना चाहिए मतलब इस में संदेह नहीं होना चाहिए अगर संदेह बूर्ण यह ऐसी प्ली है इमें था नहीं था या कुछ इसमें बताता है बात कुछ और निकलती है तो यह अपर reasonable doubt नहीं होना चाहिए कि वहां पर उवक्ति जो बताता है वह वहां पर होना नहीं चाहिए उसके पास इस चीज़ का सबूत होना चाहिए कहीं hotel में रुक राए किसी के शादी में गया हुआ है आपनी जॉब से गया हुआ किसी काम से वो से उस चीज का सबूत पुकता होना चाहिए कि अब नहीं समुझता है विए बचाव है विए इसको समर्थन मिलता है विपाई एविदेंस जो एविदेंस है उसके द्वारा इसे समर्थन दिया जाता है मतलब कि आप प्ली ले रहे हैं लीवी का तो आपको निश्ची रूप से सपोर्ट मिलेगा एविदेंस का मींस आपको बड़ बड़ा एविदेंस मिल जाएगा यह सपोर्टिंग जब क्लेंज अब तर है तो हमने आपको प्ली ओप लीवी के इंग्रीविएंट्स बताएं बहुत इंपॉटन से मंतब पनी शगल होना चाहिए बाइन लाओ मामला अपराद होना चाहिए कोई और एक्यूज जो भी करेगा वह अपराद की जो भी ले रहा है प्ली हो एक्यूज होना चाहिए और प्ली ओप कैडिफेंस है या बचाव है और यह रीजनेबल ब्योंड इस डाउट से दूर होने चाहिए इसमें संदेर होना चाहिए और यह समधर करता है इसका एविदेंस के लिए सपोर्ट करता है अब आगे आते हैं इसमें इस प्ली नॉट मेंटेनेबल इंटॉट यह जाते हैं आपको नहीं मिलता है इसमें डिफेमेशन के सूट में मिलेगा डिफेमेशन मतलब कि इसे तेन आपका इसमें दिया हुआ है इसे मान हानी बोला जाता है हें इन डिफेमेंशन शूट में सटुकी टॉट में पाइदा नहीं मिलेगा और इन आ विप के अलाबा उस अपपरात में और भी विक्ती जुड़े हुए हैं तो यहां पर लिए अलीवाईंट पाइदा नहीं मिलेगा क्यों क्योंकि अगर किया है और बी ने भी अपराद किया हुआ है भी कहता है कि मैं तो उस दिन बाहर था लेकिन इस चीज़ को सिद्ध कर देता है तो यहां पर वो भी अपरादी माना जाएगा वो इसका बचा नहीं ले सकता है आगे आएगा है इस प्ली इस नौल एकियबल एक लाइक नहीं होती है मैं दावपतिक मामले होते हैं शादीस माभी जुड़े हुए मेंटिनेंस का सूप दे रहे हैं और आप वहां पड़ था नॉंसेंस है यह सब कुछ भी नहीं काइदा मिलेगा इसमें आपको कि लिए मैं क्षमा चाहूगा सुरी कहूंगा इस प्लीज में इसको थोड़ा मेरीज करें और हम जहें कि सूट फॉर मैंटिनेंस इन सूट फॉर डिवोर्स डिवोर्स का मामला होता है तो भी आप यह प्लीज भी नहीं ले सकते हैं कि दिवोर्स के मामले में आप अने थे तो यह पिर से बख्वास बात हो जाएगी आप शादी का तलाग ने रहे हैं और आप कहेंगे कि वहां पर थ आपका सब्सक्राइब बेब को अब आप के बचाब के पक्ष में आप कहीं भी प्ली ओफ एलीज लगा दें नहीं लगा सकते हैं मतलब यह सैल्फ डिफेंस नहीं है कि जैसे को हूँ मुझे गूली मार राया थो मैंने इस पेज बोली मार करें में यह कुछ किया हथ्यार उस रिया उसनेयों संपथ्भी को बिगाड़ा तो मैंने कुछ कर दिया उसकी हैं तो यह विए इवाँ जिस नहीं किया में कई और था अन्यत्र था कि इसलिए है कि आगे दूस्ति इसमें आता है है कि इस आते हैं कुछ इसमें इंपॉर्टेंट इसमें आपको बताता हूं लाजन सिंग एंटरेंड आपकू वर्स इस स्टेट ऑफ एंचीटी और डैली और इस केस में बताया गया है यह ओफ एलीबाई कॉट्ट वी टेकन एट पस इंस्टेंट मतलब कि पहले इंस्टेंट में पहले ही प्रयास में आपको प्ली ओफ एलीबाई लेनी चाहिए यह बात के लिए नहीं रख जाएगा नेक्स केस है दुदनाद पांडे वर्स इस स्टेट ऑफ यूपी और इस केस में कहा गया है इट टेल्स अबाउट फिजीकल पॉसिबिलिटी ओफ दफ प्रिजेंट ऑफ एक्यूजड मतलब कि यहां पर बताया गया है कि वेक्ति फिजीकली प्रिजेंट नहीं होता है जब प्रिजेंट नहीं होता है इस में तो फिजीकली इंपॉसिबिलिटी अप्यूजड प्रिजेंट के बारे में बताया गया है तो यह तो किसे से तो इंपॉर्टन थे मैंने आपको बताए कि 1872 भारतीय साक्ष अधनियम और यहां पर मैं प्रिल्मिस के साथ यहां आज में फोकस कर रहा हूं मेंस की कश्चन पर जो प्वेशन आता है डिफरेंस के ऊपर डिस्तिंगश या को कहते हैं डिस्टिंग्शन के उपर जिसे हम बिभेद करते हैं अंतर के क्श्चन आते है कि इसमें और समय अंतर बताईये तो यहां पर आज वीडियो लेकर आया हूं मैं उपधारणा के ऊपर लेकर आया हूँ प्रजमशन के ऊपर फैक्ट और प्रजमशन ऑफ्तै। मतलब तक्त की उपधारणा और विधि की उपधारणा क्या अंतर है यह कई 320 में पूछा भी गया है तो इसलिए मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है एस वेल एस प्रोलिम्स बोथ भी हब फोकस ऑन बोथ आस्पेक्स राइंड इट विल आप यू इंटर्वीव आंसो तो रेमेंबर एट आपको बहुत अच्छे से समझना है से और यहां पर स्ट्रेशन तो डर्एकजिकान रोथ एसमें चैनल कर लाथ लेकिन जहां पर प्रेजिंशन दी वही हैं वह हम आपको प्रेजिंशन अख्यों पर प्रेजिंशन फॉर को डिफ्रेंस को समझाता हूं चलिए देखने में तो distinction between presumption of fact presumption of law presumption of fact difference क्या है यहां पर presumption of fact दिया हुआ presumption of law पहला है अगर इसको में सबघ्सा में पर्जू ऑफ fact, fact में आपको पहले समझा दिया है मेरी व्यूडियो में जा करिए fact पिसे कहते हैं fact से मनला है तथ है हिंदी में कहें तथ है तो अधर जो भी चीज है जो आग्कों से दिखाई दे सकती है या सुनी जा सकती है या जिसका हमें ग्यान हो सकता है, भान हो सकता है, हमें मालम पढ़ सकती है, जिसके बारे में हम सोच सकते हैं, या हमारे पास कोई चीज है, जैसे हम कहें कि मेरे पास एक बंगला है, गाड़ी है, या मेरे पास एक प्रॉपर्टी है, मेरे पास कुछ रजिस्टर है, कॉपी है मेरे पास चाहर वाओ भाइक है मैंने संपत्ती है यह वी चीज़ होगी मेंने कुछ देखा मैं कुछ किया मैंने कुछ कहा या किसी वर्ट ने लुक देखा। कुछ कहा कि सारी वातें तर्ठु कहलाती है इसी के ऊपर बात चलेगी और लौटAssad जानते हैं कानून जी से हम कहते हैं जो कानून में लिख दिया गया है उसे कोड और सभी को मनना पड़ेगा कापन शे मतलब काणून से उफर कुछ नहीं है जो लिख दिया गया हो औस सच है और से हम महनने के लिए bite है बाते है उसी दोना का नंतर हम आज बताते हैं इस विजल अव फैक्ट इस बेस्ड आउं लाजिक यह लाजिक पर वेस्ट है जो आपके तर्क देते हैं वकी रोंते ऐं और पोई भी अडो पार्टियों के तरफ से चाहे ब्लाज़िक विद्विक जर्फ से चाहे तुस्की तरफ से या कोई और वेक्टी भी जो भी लाजिक लॉजिक देते हैं इसी दी चीज़ का तो उन पर बहस करने का मुद्दा बनता है इसे की लॉजिक पर वेस्ट है human experience मनुष ने क्या क्या किया या क्या क्या decision आए कोट के या किसी विट्टी ने कुछ चीज बनाई तो उसके वारे में experience या कोई building है किसी इंसान ने तयार की या कोई चीज तयार की या कुछ बनाया कुछ कहा इसे कुछ आइडिया है तो यह human experience जैसे हम कहते है एक्सपर्ट की राय एक्सपर्ट की राय ली जाती है तो यहां पर हम चीजों की राय तरह से बहस का मुद्दा तो बनता है लेकिं उसे दिन फैक कहते हैं तो यहां कर नंगे इस बेज्ड ऑन लैजिक हुपने घ्रीज एंड लॉप नीचर जो प्रकर्टी के नियम है नेचर की नियम है तो उसको मानना पड़ेगा कोई भी प्रकर्टी का नियम हो सकता है कि प्रकर्टी का यह मलब आप कर सकने है सूरज का निकल जो सोङांट को से कोई वहां से निकल रहा था और अचाना उमकरण से पेड गिर गया इतना दर यह अपना और जो प्रकतिने नियम बनाएं उसके आपॉरिंग चले गया इसका उन्ट जाए़ा इजा देज़ अन प्रॉवीजंस ऑग लॉग जो प्रॉवीजंस दिये हुए के लिए जो भी वंद दिये गए हैं उनके उपर नेक्स्ट पॉइंट रहता है इस औल्वेश लिविटेबल मैंने हbor दिया मैं एक हैसे कॉटा जाए सकता है इसको हम खंडन कर सकते हैं एंड बोज अवे दूर अट जाती है वैं एक्सक्लेंड जब इसको वर्ड़ित कर दिया जाता है तो इसको अवे यह हटाई जा सकती है रिब्यूट की जा सकती है और रिब्यूटेड वाई अगर आप सकारात्मक सबूत दे देते हैं तो उसके अकॉर्डिंग इसे सकारात्मक से मतलब है ऐसे ऑफ़ेंट की जासकता है इसी क्या दीए तो यहीं इस निश्चायद होती है इसका खंडन नहीं होता है निश्चायद से मतलब है कि जिसको आप मानेंगे इसे कहते हैं निश्चायद जब तक रिमुटेड एस प्रोवाइड अंडर रूल इस पर एविडेंस एक्स एविडेंस के कोई रूल ऐसा दे दिया गया है जिसके अगार्ण उसे खंडन किया जलना है तो वह खंडन हो सकती है अन्य था वह खंडन रिया नहीं है ब्रेल्च नहीं होगी उसको काटान नहीं जाएगा सब्सक्राइब निश्चित नहीं है कभी वह सकती है और वह चलती भी रह सकती है सब्सक्राइब निश्चित नहीं है और इसकी पोजिशन इसकी पोजिशन इसकी निश्चित है और यूनिफॉर्म है और यह समान रहती है तुकि यह लौ है कानून है सबी के लिए समान अडर बरावर है इसका अंदेखा नहीं कर सकता है इसका अंदेखा नहीं कर सकता है इसका अंदेखा नहीं कर सकता है इसका अंदादा लगाते इसको चलाते हैं वेसिस ओन लाव नेचर जो लाव नेचर है लाव नेचर के जो रूल हैं उनकी ड्राइब होती है चलती है और प्रिमले कस्टम्स जो प्रिछलित प्रथा हैं उसके अकॉर्डिंग कोई प्रथा चली आ रही है इस तरह से यहां पर हुली चला ही जाती रही है तो यहां पर पुछलित प्रथा के अंसार वहती प्रथा हो सकती है सब्सक्राइब होती है चलती है आगे बढ़ती है अंदाज लगा जाता है इसका सोचा जाता है नियाएक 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 निया जाते हैं और लास्ट कोइंट आ जाता है अबर तो can exercise discretion विवेक यहां पर स्टोड अपना विवेक इस्ते माल कर सकता है डिस्क्रीशन कर सकता है ओप सही है ये गलत है यह माला नहीं जाएगा वह किसेप्ट नहीं कर रहे हैं कोर्ड यह कोट के सक्षार करता है वो सोज कुछ बचाल कर सकता है उसके उपर डिफेंड करता है नेक्स इसमें अता है इस में इंडेटरी इसको मानने हुपड़ है कि मानना ही पड़ेगा क्चोर्ड कोड्र इस बाउंड बाद है यह वाद है कि अधी कि लिए कि उसे मानना ही पड़ेगा तो यहां पर मैंने आपको 5-10 नमबर का क्वेशन अगर आता है तो यहां पर आप डाल सकते हैं प्रेशन ऑफ पैक्ट प्रेशन प्लॉप बस अगर 10 नमबर का लीगल जो आपका लीडिंग केस है अगर डाल देते हैं तो और भी बहतर हो जाएगा यह मेरे अकॉर्डिंग और इससे जदा इसमें लिखनी की आवश्यक्तर नहीं है लेकिन अगर पांच नंबर का कॉशन हो तो यह इतना ही सफीशियंट है आप इसे बार-बार याद करें बार-बार समझें तो आपको यह बहुत अच्छे से याद हो जाएगा और एक दिन ऐसा आएगा कि आप फिल्पर कुछ उसे दिमार में रिटेन करने लग जाएगे और एड़ टाइम ऑफ अटेंटें एक्जाम यू के राइट इजी ली विदिन अ शॉर्ट टाइम इससे आपका टाइम भी बहुत बचेगा और कॉस्टन को आप लिख सकेंगे तो यह मेरी वीडियो आप और इसी दाइब के साथ क्योंकि हमें सेलेक्शन देना है और आपको सेलेक्शन लेना है गुड़ बार